नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। हम लोग आज इतिहास में vedic age के बारे में बात करने वाले हैं, यानी कि वैदिक काल को हम लोग पढ़ाने वाले हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, vedic age के बारे में जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे हम कुछ कुछ चीजों को आपसे समझाने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम बता दें कि जब indus valley civilization हम लोग बात कर रहे थे तो उस समय हमने देखा था कि indus valley civilization एक शहरी सभ्यता थी और किस तरीके से शहरों का निर्माण हुआ था और एक पैटर्न के रूप में, जैसे होता है कि एक प्लान्ड सिटी का निर्माण किया गया था जब indus valley civilization की बात हम लोग कर रहे थे, जिसमें सबसे बड़ा सिटी कौन सा था, मोहनजोदाड़ो था। लेकिन जब हम vedic age की तरफ आते हैं, यानी कि indus valley civilization से vedic age की तरफ जब हमारा शिफ्ट होता है तो हम क्या देखते हैं कि शहर से हम ग्रामीण सभ्यता वाले लोग हो गए हैं, क्योंकि वैदिक सभ्यता शहर से ग्रा, सॉरी ग्रामीण सभ्यता वाले लोग थे वैदिक सभ्यता के लोग। चलिए हम लोग वैदिक के बारे में बात करेंगे ठीक उसी तरीके से जैसे कि इंडस के बारे में बात किए थे, एकदम बिल्कुल टाइम पीरियड से लेकर के और आगे तक। यहाँ पे एक छोटा सा चीज मैं आपको बता दूं कि भारतीय समाज में पहला ऐसा डिक्लाइन है, सोसाइटी के डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, जिसमें हम क्या देखते हैं कि एक शहरी सभ्यता से लोग ग्रामीण सभ्यता की तरफ अग्रसर हुआ है और फिर गांव से शहर की तरफ आगे बढ़े हैं जब हम महाजनपद की बात करेंगे। लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि शहर में से गांव की तरफ हम लोग शिफ्ट हुए हैं। ये एक आप थोड़ा सा आश्चर्य वाली बात भी है और थोड़ा सा इसके ऊपर ध्यान देने वाली भी बात है, तो इसको भी आप अच्छे तरीके से समझिएगा। और चूंकि मैं इतना बात कर चुका हूं तो एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ से बन जाएगा कि जो vedic age वाले थे वो ग्रामीण सभ्यता वाले थे और इनसे पहले जो हड़प्पा वाले थे वो शहरी सभ्यता वाले थे। ये बात भी आप समझ लीजिएगा अच्छे तरीके से। चलिए हम लोग vedic age के बारे में बात करते हैं। तो हम लोग सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं vedic age का, ये वैदिक काल है और इसका टाइम पीरियड हम लोग दो तरीके से बांटते हैं पहले वैदिक काल को। लेकिन अगर सिंपल तरीके से टाइम पीरियड की बात करें तो इसका टाइम पीरियड ठहरता है 1500 बीसी से लेकर के 600 बीसी तक। टोटल टाइम पीरियड इसका यही ठहरता है। सारे किताबों में यही लिखा हुआ है, 1500 बीसी से लेकर 600 बीसी टोटल टाइम पीरियड, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा तो। लेकिन इसको जब हम डिवाइड करते हैं कि पूर्व वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल, यानी कि वैदिक काल में दो सेगमेंट में बांटते हैं। एक है पूर्व वैदिक काल यानी कि अर्ली vedic age या प्री vedic period जो यहाँ पे लिखा हुआ है, और दूसरा है उत्तर वैदिक काल यानी कि लेटर vedic period, ठीक है। और इसके हिसाब से इसके टाइम पीरियड में थोड़ा सा चेंजेज आता है। जब हम पूर्व vedic age की बात करते हैं तो हम देखते हैं 1500 बीसी से 1000 बीसी का टाइम पीरियड है। लेकिन जब हम लेटर वैदिक का बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं कि 1000 से 600 बीसी का टाइम पीरियड है। अच्छा, पॉइंट यहाँ पर यह है कि इसको पूर्व वैदिक काल क्यों कहा गया या फिर इसको लेटर वैदिक काल क्यों कहा गया, पॉइंट यहाँ पर यह है। तो इसको पूर्व वैदिक काल इसलिए कहा गया इस समय ऋग्वेद का निर्माण हुआ था और समाज जैसा था उसी तरीके का था। तो मतलब समाज में बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं आए थे। जो भी इनके पास टीचिंग्स था, जो भी इनके पास आ, क्या बोलते हैं परंपराएं थी, वो जो लेकर के आए थे उसी तरीके से यहाँ पे चीजें चल रही थी और वो ऋग्वेद में भी वही बात हमें दिखाई पड़ता है। लेकिन जब हम उत्तर वैदिक काल की बात करते हैं जिसमें यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद तीन वेद का निर्माण हुआ था, इस समय समाज में एक चेंजेज आते हैं, परंपराओं में एक चेंजेज आते हैं और चीजें बदलने लगती है समय के साथ। तो इसलिए इसे हम उत्तर वैदिक और लेटर वैदिक में चेंज करते हैं। जैसे कि अगर एक एग्जाम्पल बताए तो ऋग्वैदिक काल में राजा जो है ना वो कबीला के बीच का ही एक चुना हुआ व्यक्ति होता है जो अपने कबीला की सुरक्षा करना उसका सब, सब, सबसे प्रमुख जिम्मेवारी है। लेकिन जब लेटर vedic age में आते हैं तो राजा अनुवांशिक हो जाता है, अब चुनना उसको नहीं होता है एक। और दूसरा राजा जो है ना तरह तरह के गिफ्ट लेकर के, अनुदान लेकर के या जो भी चीज कहिए, अब वो अमीर हो गया, मतलब कि अमीर पैसे से भी और अमीर ताकत में भी, क्योंकि उसमें उसके पास अब ज्यादा क्षमताएं होने लगी है राजा के पास, और राजा अनुवांशिक हो गया, यानी राजा का बेटा राजा होगा। तो ये जो मैंने एक डिफरेंस आपको बताया लेटर vedic age और पूर्व vedic age यानी कि अर्ली vedic age के बीच में राजनीतिक डिफरेंसेस, तो उससे आप समझ में गए होंगे कि उससे भी टाइम पीरियड को चेंज करना यहाँ पे जरूरी हो जाता है। तो 1500 बीसी और 1000 बीसी से 600 बीसी हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखे हुए हैं, आप लोग परेशान नहीं होंगे। चलिए आगे बात करते हैं। अब हम आगे बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं कि जैसा कि हमने बताया कि ग्रामीण सभ्यता थी, हिंदी इंग्लिश में लिखा हुआ है, आप लोग परेशान नहीं होंगे। ग्रामीण सभ्यता थी जैसा कि हमने बताया, और ग्रामीण सभ्यता होने के साथ साथ इनकी जो भाषा थी, इनकी जो लैंग्वेज थी वो क्या था, संस्कृत थी। और ये क्वेश्चन दोनों एग्जाम में आए हैं कि किस प्रकार की सभ्यता थी, वैदिक सभ्यता तो ग्रामीण सभ्यता थी, और इनकी भाषा क्या थी, तो इनकी भाषा क्या थी, संस्कृत थी। इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा। एक दूसरा पॉइंट यहाँ पर यह है कि अब vedic age वाले लोग जो हमारे देश में कहीं बाहर से आए थे, जैसा कि हम जानते हैं कि वैदिक वाले लोग हमारे देश में कहीं बाहर से आए थे, तो कहाँ से आए थे vedic age वाले लोग और क्या इनका परंपरा था, जरा दोनों बातों को हम अच्छे तरीके से आपके सामने में रखने की कोशिश करते हैं। देखिए ध्यान से, कुछ कुछ अलग अलग विद्वान है जो अलग अलग अपना मत रखते हैं, अलग अलग विद्वान अलग अलग तरीके से चीजों को देखते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे बात करूं कि सेंट्रल एशिया यानी कि मैक्स मूलर है जो कि मोस्ट एक्सेप्टेबल है, ठीक है, most acceptable theory Max Muller के द्वारा दिया गया है, वो क्या है कि ये सेंट्रल एशिया से आए थे, सेंट्रल एशिया से आए थे सबसे ज्यादा। लेकिन संपूर्णानंद क्या बोलते हैं कि ये आल्प्स से आए थे, यानी कि आल्प्स से आए थे। यहाँ पे देखिए बाल गंगाधर तिलक, ये क्वेश्चन एग्जाम का ही बना है। बाल गंगाधर तिलक क्या कहते हैं कि ये आर्कटिक से आए थे। और जो दयानंद है, दयानंद सरस्वती, वो क्या कहते हैं कि ये तिब्बत से आए थे। तो यहाँ पे अलग अलग लोगों का व्यू है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ़ व्यू से। बाल गंगाधर तिलक का भी कभी कभी क्वेश्चन पूछ लेते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, और इसी को आप टिक करके आएँगे कि मैक्स मुलर कहते हैं कि जो आर्यंस थे वो मध्य एशियाई थे, यानी कि सेंट्रल एशिया से आए थे। ये पॉइंट आप अच्छे तरीके से ध्यान में रखेंगे जब आप क्वेश्चन को टिक करेंगे, क्योंकि यही चाहता है एग्जामिनर आप टिक करें। यही क्या चाहता है एग्जामिनर? टिक करें सब, ठीक है, यही स्वीकार है, सबसे ज्यादा स्वीकार यही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम क्या देखते हैं यहाँ पे आगे कि ये लोग जब भारत में आए तो सबसे पहले कहाँ आकर के बसे, यानी कि जब भारत में आए तो सबसे पहले कहाँ आके बसे, क्या इनकी व्यवस्था थी, वो देखिए। तो देखिए भारत में आकर के सबसे पहले सप्त सैंधव प्रदेश में बसे। सप्त सैंधव प्रदेश का मतलब होता है सात नदियों का प्रदेश, सात नदियों का प्रदेश। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सात नदियों, ठीक है, सात नदियों का प्रदेश या क्षेत्र। और ये सात नदियों का प्रदेश कौन था? इंडस और उसके ट्रिब्यूटरीज। यहाँ पे लिख देता हूँ इंडस, ठीक है। तो इंडस के आसपास आकर के ये बसे सबसे पहले, इंडस के आसपास, ठीक है। चलिए, अपने आप को ये आर्य कहते हैं और आर्य का मतलब होता है श्रेष्ठ। अपने आप को क्या कहते हैं? आर्य। और आर्य का क्या मतलब होता है? श्रेष्ठ होता है आर्य का मतलब। ये बात भी अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। एक ग्रामीण सभ्यता है, दो बातें हो गई। तीसरी बातें क्या है कि गाय इनका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो यहाँ पे देखिएगा कि मूल रूप से पशुपालक थे, लेकिन पशुओं में घोड़ा और गाय बड़ा इंपॉर्टेंट है, घोड़ा और गाय। देखिए गाय का क्या है, तो गाय इनके जो है ना भोजन का या फिर समृद्धि का एक पहचान था। समृद्धि, गाय समृद्धि का पहचान था, और इससे चूँकि भोजन भी मिलता था, दूध और दूध से बने हुए वस्तुएँ आप जानते हैं, तो ये यहाँ पे गाय इंपॉर्टेंट था। घोड़ा किस लिए इंपॉर्टेंट था? तो घोड़ा इंपॉर्टेंट था इनके लिए लड़ाई के लिए, लड़ाई के लिए घोड़ा इंपॉर्टेंट था। फिर ट्रांसपोर्टेशन के लिए घोड़ा इंपॉर्टेंट था, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी घोड़ा इनके लिए क्या था? इंपॉर्टेंट था। तो इस बात को बहुत अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा कि इनके पालतू पशु में घोड़ा और गाय क्या था? प्रमुख था, बहुत इंपॉर्टेंट है घोड़ा और गाय। चलिए उसके बाद आगे बात करते हैं कि गाय का इनके जीवन में बहुत सारा सब इंपॉर्टेंस था, आप ये जानते हैं। तो देखिए जैसे गोधूली, अभी भी आप जानते हैं कि गोधूली का मतलब क्या होता है? शाम का समय, यानी कि टाइम से रिलेटेड था गोधूली। गविष्टि, गविष्टि युद्ध के लिए प्रयोग करते थे। तो गाय इतना इंपॉर्टेंट है कि गाय से रिलेटेड इनके पास टर्म है, ठीक है। गाय को अघन्या कहा जाता था, यानी कि मारने योग्य नहीं कहा जाता था, ठीक है। घर में बेटी को दौहित्र कहा जाता था। देखो गाय से कितना रिलेटेड इनके पास टर्म है। बेटी को दौहित्र कहा जाता है, लड़ाई को गविष्टि कहा जाता है, समय के लिए गोधूली जैसे शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं। तो गाय जो इंपॉर्टेंस है और गाय से रिलेटेड टर्म इनके जीवन में बहुत ज्यादा है। जैसे आज हमारे लिए पैसा इंपॉर्टेंट है तो हम लोग पैसे से रिलेटेड बहुत सारे टर्म को रखे हुए हैं, आप जानते हैं। तो ठीक उसी तरीके से जो इंपॉर्टेंट होता है उससे रिलेटेड टर्म होता है। सोना बहुत इंपॉर्टेंट है तो उससे रिलेटेड हमारे पास बहुत सारे कहावतें हैं। चलो ठीक है, आगे ये बात तो हमने बता दी, गाय को अघन्या और घोड़ा तेजी और संचार के लिए यूज में आता था, ये बात हम लोगों ने कर लिया। अब आगे देखते हैं कि आगे हम लोग, ये बात यही इंग्लिश में लिखा हुआ है तो हिंदी इंग्लिश वाले बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, आप बस आपको पीडीएफ भी हिंदी इंग्लिश में मिल जाएगा, तो उसको लेकर के चिंता आप नहीं करेंगे। अब हम लोग देखते हैं सप्त सैंधव प्रदेश क्या था, जो सात नदियों का प्रदेश, जिसमें हमने कहा कि इंडस और उसके ट्रिब्यूटरीज थे सप्त सैंधव प्रदेश में। तो अगर आप अच्छे तरीके से देख पा रहे हैं, और मैंने चूंकि ज्योग्राफी पढ़ा दिया है तो मुझे बहुत ज्यादा परेशानी यहाँ पे नहीं है, मुझे ऐसा लगता है। तो आप देखिए ये जो इंडस है, यहाँ पर देखिएगा, मैं ये इंडस है, ठीक है, इसको सिंधु ही कहा जाता था, तो इंडस है, ये सिंधु है। और इसके ट्रिब्यूटरीज जैसे देखिए यहाँ पर ये बितिस्ता, तो बितिस्ता है तो ये क्या है, ये झेलम है। अस्कनी, अस्कनी है तो ये क्या है, ये चेनाब है। परुसनी, ये क्या है, रावी है। यहाँ पे बिपाशा, ये क्या है, ब्यास है। और यहाँ पे ये देखिए सतुद्री, ये क्या है, सतलज है। तो आपको दिखाई दे रहा होगा, मैंने सबका नाम लिखा है, सिंधु, झेलम, बितिस्ता, चेनाब, अस्कनी, रावी, परुसनी और ब्यास, बिपाशा, सतलज, सतुद्री। ये जो इनके ट्रिब्यूटरीज हैं इंडस वैली, इंडस का, वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, इसी को सप्त सैंधव प्रदेश कहा है इन लोगों ने। हाँ, एक सरस्वती यहाँ पे छूट रहा है जो सबसे पवित्र नदी माना जाता है, और एग्जाम का बहुत बड़ा क्वेश्चन है ये आ, आ, सरस्वती के बारे में कि आ, जो vedic age थे उनका सबसे इंपॉर्टेंट नदी या सबसे पवित्र नदी कौन सा था, तो सरस्वती था। गंडक को सदा नीरा कहा जाता था। गंडक को क्या कहा जाता था, सदा नीरा। गंडक को सदा नीरा कहा जाता था। ये बात भी आप अच्छे तरीके से समझिएगा कि गंडक, अच्छा ये क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार पूछा है गंडक वाला, बहुत बार पूछा है एग्जाम में, ये बात ध्यान रखिएगा। और जितने भी यहाँ पे लिखा हुआ है नदियां, इससे जुड़े हुए एग्जाम में क्वेश्चन आए हैं, आपको पता है। और यहाँ पे मैंने मैप भी दिखाया, हालांकि जब ज्योग्राफी आप पढ़ चुके हैं तो इस मैप का बहुत ज्यादा रिलीवेंस नहीं है, क्योंकि ज्योग्राफी जब आप पढ़ चुके होते हैं ना तो फिर आपको इंडस और उसके ट्रिब्यूटरीज ऐसे ही ध्यान में रहता है कि कहाँ पर कौन कौन सा नदी है। बात समझ में आ रहा है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम क्या देखते हैं, ऋग्वेद और फिर उससे जुड़े हुए जितने भी वेद है, ये मैं आपको बता दूं कि चार वेद है, ये बात आप जानते हैं। ऋग्वेद, और जो क्रम है कुछ ऐसा है कि ऋग्वेद, सामवेद, सॉरी ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ठीक है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। और पहले के जो तीन वेद है, ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, इसको वेदत्रयी कहा जाता था। वो सारी बात यहाँ पे लिख जाएगा, लेकिन मैं आपको बताता हूँ उसको वेदत्रयी कहा जाता था और ये क्वेश्चन एग्जाम में है। और चौथा वेद जो अथर्ववेद है, इसको बहुत दिनों तक वेद का दर्जा ही नहीं दिया गया, वो तो बाद में चलकर के इनको वेद माना गया है, नहीं तो अथर्ववेद को बहुत दिनों तक वेद का दर्जा नहीं दिया गया था। तो चौथा जो अथर्ववेद है वो सबसे लेटेस्ट है, यानी कि सबसे बाद का वेद है, और ऋग्वेद सबसे पुराना है, यानी कि सबसे ओल्डेस्ट है। एक बात और समझ लीजिए कि ऋग्वेद न केवल ओल्डेस्ट वेद है हमारे लिए, बल्कि oldest text, text of human being है, यानी कि मानव uh, समुदाय में सबसे पुराने टेक्स्ट है ऋग्वेद। इस बात को समझ लीजिएगा पूरे दुनिया में, है ना। तो इसको भी अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा, ऋग्वेद इतना ज्यादा पुराना है और उसके कल्चर इतना ज्यादा पुराना है। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ऋग्वेद के बारे में बात करते हैं। आ, मैंने आपको पहले भी बताया कि ये सबसे प्राचीन ग्रंथ है, तो ये बात यहाँ पे आप लोगों ने देखा कि सबसे प्राचीन ग्रंथ है। भाषा इसकी संस्कृत है, इसकी चर्चा पहले हो चुकी है। आर्यों की भाषा क्या थी? संस्कृत। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि संस्कृत सभी भाषाओं की जननी माना जाती है, तो संस्कृत आर्यों की भाषा थी। और संस्कृत हमारे देश में जानते हैं कि कितना ज्यादा पहले प्रचलन में था, काफी दिनों तक। कालिदास के बहुत सारे जो राइटिंग्स है या लगभग सभी राइटिंग्स संस्कृत में ही है। भाई हिंदी तो बाद में डेवलप हुआ है और हिंदी के साथ उर्दू डेवलप हुआ है। चलिए ठीक है, लिपि ब्राह्मी थी, हालांकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है जो पॉइंट यहाँ पे हमने लिखा है, बस भाषा आप समझिए कि भाषा इनकी क्या है, संस्कृत है, लिपि ब्राह्मी है। चलिए, वेद ऋग्वेद की रचना किसने किया है? तो ऋग्वेद की रचना वेद व्यास ने किया है। यह क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है, वेद व्यास ने ऋग्वेद की रचना किया है। और कृष्ण द्वैपायन भी मैंने लिख दिया है, लेकिन वेद व्यास सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, वेद व्यास। और इसी यही वेद व्यास महाभारत के रचना भी किया है, यही वेद व्यास ने महाभारत की भी रचना किया है। तो यही बात आप अच्छे तरीके से समझिएगा कि वेद व्यास ऋग्वेद के रचनाकार हैं। और ऋग्वेद के रचनाकार में कुछ महिलाएं भी ऐसी हैं जो कि ऋग्वेद में योगदान दिया है, ऋग्वेद को बनाने में, मंत्रों का को लिखने में। अच्छा, जब महिलाओं के योगदान को हम यहाँ पे देखते हैं तो हमें क्या पाते हैं यहाँ पे कि समाज में समानता है, यानी कि महिला और पुरुष के बीच में भेदभाव नहीं है, और शिक्षा का अधिकार महिला और पुरुष दोनों को समान रूप से डिलीवर होता था। अगर समान रूप से शिक्षा का अधिकार डिलीवर नहीं होता महिला और पुरुष दोनों को, तो ये बात आप समझ लीजिए कि महिलाएं इस तरीके से वेदों के मंत्रों के जो बनावट है उसमें सहयोग नहीं देते, उसमें भागीदार नहीं होते हैं। ये बात भी आप अच्छे तरीके से समझिएगा। तो कहीं ना कहीं समाज बहुत ज्यादा मतलब क्या बोलते हैं, डेवलप माइंडसेट का था, बहुत ज्यादा विकसित मेंटालिटी का था। और विकसित मेंटालिटी का कारण यह है कि यह इस समय बाल विवाह का भी प्रथा नहीं था, विधवा विवाह था, यानी कि अगर कोई विधवा हो तो दोबारा शादी कर सकते हैं, और पर्दा प्रथा नहीं था। महिलाएं सभा और समिति में भाग लेती थी, यानी कि राजा को चुनने में महिलाओं का बराबर का योगदान था। जैसे आज हम देखते हैं कि वोट देने का हमारा अधिकार होता है, और महिलाओं को शिक्षा का पूरा पूरा बंदोबस्त किया जाता था। महिलाएं उपनयन, जिसको जनेऊ का संस्कार कहते हैं ना, तो उपनयन संस्कार कर सकती थी। तो ये जो कहानी आप देखते हैं महिलाओं को लेकर के ऋग वैदिक समाज में, ये बहुत ज्यादा डेवलप सोसाइटी को हमें बताती है। अच्छा ठीक है, ये किसी धर्म को बात नहीं, किसी भी ऋग्वेद में जब पूरी ऋग्वेद आप पढ़ेंगे या पूरा वेद पढ़ेंगे या कालिदास तक कोई भी टेक्स्ट आप पढ़ेंगे तो कहीं भी हिंदू जैसे शब्द नहीं है। ये दरअसल मानव व्यवहार है, ये कोई हिंदू और किसी धर्म से रिलेटेड नहीं है। तो इसको भी किसी धर्म के चश्मे से मत देखिएगा, ये बस मानव व्यवहार है, इसको भी आप अच्छे तरीके से समझिएगा जो आप पढ़ रहे हैं। तो हम क्या देखते हैं कि महिलाओं का बड़ा योगदान है ऋग्वेद के मंत्रों के बनाने में, जिसमें हम देखते हैं लोपामुद्रा, अपाला, घोषा जैसी विदुषी महिलाओं ने भी रचना दिया। अब ये नाम इतने अच्छे लगते हैं कि आप अगर बच्ची हो तो आप इस इन, इस नामों के साथ आप जा सकते हैं, लोपामुद्रा, अपाला, घोषा, ठीक है। तो ये विद्वान थे जो vedic age में विद्वान थे। आगे बात करते हैं कि ऋग्वेद में प्रार्थनाओं का संकलन है। ये तो कोई बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया कि ऋग्वेद कैसा है तो प्रार्थनाओं का संकलन है। और प्रार्थनाओं का संकलन का मतलब है ये पद में है, ठीक है, ये क्या है, पद में है। और पद में है, इसमें कितने मंडल है, तो ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, दस मंडल है। और भी आप बात देखिए, दस सौ अट्ठाईस शुक्ल है, सूक्त है, और दस हजार पांच सौ अस्सी ऋचा है। ऋचा का मतलब मंत्र है, ऋचा का मतलब क्या है, मंत्र है। ये बात भी आप अच्छे तरीके से समझिएगा। और जिसमें हम कुछ पॉइंट आपको बताते हैं जो बड़ा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये एक और दस मंडल, यानी कि मंडल वन और मंडल दस को माना जाता है कि ये बाद में ऐड किया गया, मतलब ऋग्वेद तैयार था या ऋग्वेद जैसी परंपरा चल रही थी, बाद में लोगों ने मंडल एक और मंडल टेन को क्या किया, ऐड किया, और इसलिए इसे छेपक कहा गया, यानी कि इसे नया कहा गया। तो पुराने में कौन कौन है, तो पुराने में मंडल दो से सात पुराना है और मंडल आठ से नौ मिश्रित है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक से दस याद रखिए कि ये नया है, यानी कि छेपक है, यानी कि बाद में जोड़ा गया है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सा मंडल बाद में जोड़ा गया है, तो मंडल एक और मंडल दस दोनों बाद में जोड़ा गया है। और क्वेश्चन अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आपको मंडल दस के बारे में क्वेश्चन पूछता है कि कौन सा मंडल बाद में जोड़ा गया है, तो मंडल दस बाद में जोड़ा गया है। ठीक है, आगे बात करते हैं हम लोग ऋग्वेद के बारे में ही बात कर रहे हैं, तो कुछ कुछ बातें ऋग्वेद के बारे में करते हुए चलते हैं। चलिए ठीक है, ऋग्वेद में जो शब्द प्रयुक्त है, अच्छा चलिए यहाँ पे एक और बात मैं आपको बता दूं जो यहाँ पे लिखा हुआ आगे मिल जाएगा, लेकिन आपके समझाने के लिए कि जो मंडल दस है वो रिलेटेड है वर्ण व्यवस्था से, याद रखिएगा। अब मैंने क्या कहा कि मंडल दस बाद में जोड़ा गया है और ऋग्वेद में कोई ऐसी आ, सम, मतलब समाज में समानता वाली बात है तो फिर वर्ण व्यवस्था कहाँ से आ गया? तो चूंकि ये नया जुड़ा हुआ है तो जरूर उसमें चीजों को ऐड किया गया होगा। लेकिन क्वेश्चन एग्जाम को जो पूछा वो ये है कि मंडल दस में वर्ण व्यवस्था की बात है पुरुष सूक्त में, यानी कि ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में वर्ण व्यवस्था की बात है, जिसमें चार वर्णों की उल्लेख किया गया है और चारों वर्ण क्या है आप जानते हैं अच्छे तरीके से। उसी तरीके से मंडल तीन गायत्री मंत्र को लेकर के है, जिसमें गायत्री मंत्र है और इस गायत्री मंत्र को विश्वामित्र ने लिखा है, जो देवी सावित्री के लिए है। ये क्वेश्चन एग्जाम का है। मंडल थ्री किससे रिलेटेड है? गायत्री मंत्र से, और ये किसने लिखा है? विश्वामित्र। और कौन से देवी के लिए? तो देवी सावित्री के लिए। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा हुआ है। मंडल नाइन जो है ना सोमरस से रिलेटेड है, सोमरस से, तो ये बात आप ध्यान में रखेंगे अच्छे तरीके से। अब हम ये देखते हैं कि ऋग्वेद में सबसे ज्यादा जो शब्दों का प्रयोग है, सबसे ज्यादा जो सूक्त मंत्र, वो किसके लिए है, किसके लिए यूज किया गया ऋग्वेद में। तो सबसे ज्यादा सूक्त या सबसे ज्यादा मंत्र जो है ना जन के लिए, यानी कि 275 बार जन शब्द का प्रयोग या जन के लिए मंत्र है। उसके बाद इंद्र के लिए सबसे ज्यादा जन है बेटा, बहुत लोग, बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत लोग जो है ना इंद्र टिक करके आ जाते हैं, उनको इंद्र बताया जाता है, ये गलत है। इंद्र 250 बार है, जन 275 बार है, तो इंद्र दूसरा है, यानी कि इंद्र का दूसरा है। अश्व यानी कि घोड़ा 215 बार है, तो आप समझ लीजिए कि घोड़ा कितना इंपॉर्टेंट है। अग्नि 200 बार है, गंगा, गंगा सिर्फ एक ही बार है, यमुना तीन बार है, गाय कितना इंपॉर्टेंट है देखिए 176 बार है। तो पॉइंट आप देखिएगा जो मैंने यहाँ पे बताया है, इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा कि किन मंत्रों का प्रयोग या किन के ऊपर सबसे ज्यादा मंत्रों का प्रयोग किया गया है। तो सबसे ज्यादा जन, दूसरा इंद्र। चलिए, इस मंत्र से ये प्रयोग पॉइंट जाहिर होता है कि ये कुछ इंपॉर्टेंट थे वैदिक जीवन में। तो क्या इंपॉर्टेंस था, हालांकि मैं आगे बताऊंगा, आपको लिखा हुआ भी है, लेकिन मैं आपको थोड़ा समझा दूं क्या इंपॉर्टेंस था। तो देखो, जन जो था ना वो बेसिक इकाई था, बेसिक इकाई यानी कि जिसको बोलते हैं ना कि जैसे गांव, उस तरीके से था जन, ठीक है। और ध्यान रखिएगा कि जन प्रशासन, प्रशासन का बेसिक इकाई था, एक कबीला था, ऐसे समझ लीजिए। और इसलिए यहाँ पे जन शब्द का प्रयोग सबसे ज्यादा हुआ है, क्योंकि मैक्सिमम लोग कबीले में होते थे। प्रशासन का जो पहला इकाई था वही जीवन का आधार था। तो जो जीवन का आधार होता है वही आपके टेक्स्ट में भी नजर आता है। ये बात आप अच्छे तरीके से समझते हैं, इस बात को अच्छे तरीके से आप जानते हैं। दूसरा, चूंकि जीवन में इंद्र का बहुत महत्व है, इंद्र को पुरंदर कहा जाता था। क्या कहता था? पुरंदर, मतलब आ, मतलब होता है किलो को तोड़ने वाला। तो जब इंद्र को अगर आप पुरंदर कहते हैं, किलो को तोड़ने वाला, तो इंद्र का महत्व बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। और चूंकि इंद्र सबसे प्रमुख देवता के रूप में नजर आते हैं, तो यहाँ पे इंद्र का भी बहुत ज्यादा प्रयोग है आ, इनके जैसे कि तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अजरबैजान और ये सब देशों से आए, हमारे यहाँ भी आए, टर्की के यहाँ भी गए, यूरोप में भी गए या दूसरे जगहों पे भी गए, ऐसा मैक्स मूलर का कहना है। तो हम, और चूंकि सबसे ज्यादा एक्सेप्टेबल है तो हम भी इसी को एक्सेप्ट कर लेते हैं कि वहां से लोग आए। तो अगर वहां से लोग आए तो हमारी सिमिलैरिटी भी ये बताती है कि हम कहीं ना कहीं सिमिलर है। बोगाज को अभिलेख के देवता और हमारे देवता एक ही है, ये बात आप समझ लीजिएगा। और जो ईरानी भाषा जिसको पर्शियन लैंग्वेज बोलते हैं, पारसी, यहाँ पे देखिएगा ईरान का मतलब आप अलग तरीके से लीजिए, ईरान, ईरानी, पारसी एक पूरा का पूरा Community है। हमारे देश में आप जानते हैं रतन टाटा पारसी है। तो पारसियों का एक सबसे पुराना टेक्स्ट है जिंद अवेस्ता। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है जिंद अवेस्ता के बारे में कि पारसियों का सबसे पुराना टेक्स्ट है जिंद अवेस्ता। और इस जिंद अवेस्ता में देवी देवता और जो संस्कृति का वर्णन किया गया है वो हमारे ऋग्वैदिक देवी देवता और संस्कृति से मिलता जुलता है। तो ये भी पॉइंट कहीं ना कहीं हमें दिखाता है कि हम सिमिलर हैं, हम सिमिलर थे। ठीक है, इस बात को समझ में आ गया। चलिए, तो हम ऋग्वेद के बारे में बहुत सारी बातें किए, किस तरीके से हम सिमिलर थे, टर्की से लेकर के ईरान तक की बात कर लिया और ऋग्वेद में प्रयोग किए गए शब्दों के बारे में बात कर लिए। अब हम देखते हैं कि हम लोगों ने जो बताया है उसमें लिखा हुआ क्या क्या पॉइंट्स हमें दिखाई पड़ता है। हमने आपको बताया कि सबसे प्रमुख देवता इंद्र है, ये बात हमने आपको बता दिया। उसके बाद हमने बताया और भी देवी देवियां भी हैं कुछ, उषा, अदिति, सूर्या, ये देवियां हैं। चलिए, थर्ड मंडल गायत्री मंत्र से संबंधित है, ये बात हमने बताया, जिसे किसने लिखा है, विश्वामित्र ने, और किसके लिए लिखा है, सावित्री के लिए लिखा है, ये बात हमने बताया। सातवां मंडल के बारे में हमने नहीं बताया था, दसराज्ञ युद्ध है जो राजा सुदास और दस राजाओं के बीच में हुआ था, जिसमें राजा दुसाद सुदास का की जीत हुई थी। मुझे लगता है कि ये जो दस राजाओं का युद्ध है ना, दस राजाओं का युद्ध, यही तो कहीं नहीं महाभारत आगे चल करके हमें समझ में आता है। किस लिए मेरे मैं मेरा ये व्यक्तिगत मानना है, तो मैं अपनी व्यक्तिगत चीज जो आप तक पहुंचा रहा हूं। देखिए, होता यह है कि जब कोई भी बात होती है और दूसरे तक पहुंचती है तो उसमें थोड़ा सा मिर्च लग जाता है, फिर दूसरे जब तीसरे तक पहुंचती है उसमें थोड़ा सा हल्दी लग जाता है, और तीसरे से चौथे तक जब पहुंचता है तो उसमें थोड़ी सी गरम मसाला लग जाता है, और पांचवें तक पहुंचते पहुंचते पूरी सब्जी तैयार हो जाता है, यानी कि तड़का लगा हुआ रहता है। तो कहने का मतलब अगर किसी ने एक छोटा सा एक लाठी भी किसी पे चलाया है तो दसवें लोग तक जाते जाते हुए एक लाठी सौ लाठी में चेंज हो जाता है। तो ठीक हो सकता है उसी तरीके से ये दस राजाओं का एक युद्ध हुआ होगा, जैसा कि ऋग्वेद में वर्णन है, या फिर ये कोई युद्ध हुआ होगा गाय को लेकर के, चूंकि युद्ध का मेन कारण गाय ही था, गाय को लेकर के युद्ध हुआ, हुआ होगा, गाय को चोरी को लेकर के युद्ध हुआ होगा। तो अब उसको चूंकि लिखित में ऋग्वेद में दे दिया, तो आगे चल चल करके अब चूंकि ऋग्वेद हमारे लिए कितना महान ग्रंथ है आप जानते हैं, तो हम तक आते आते वो शायद महाभारत हो गया। मतलब ये मेरा पर्सनल थिंकिंग है। तो हो सकता है ऐसा हो, क्योंकि महाभारत एज में जिस तरीके की चीजों का वर्णन है और उतने बड़े खुदाई वगैरह में जो एक्सकेवेटेड साइट्स वगैरह हैं, वहां पे इतनी बड़ी बड़ी चीजों का नहीं मिली है कोई एविडेंस कि एकदम ऐसा रथ है, ऐसा तीर है, ऐसा करके। हाँ कुछ एविडेंसेस मिले हैं तो कुछ एविडेंसेस कहीं ना कहीं ऋग्वेद की तरफ़ इशारा करते हैं। तो मैं बहुत ज़्यादा इसमें नहीं जाता हूँ, ये उत्खनन वाले लोगों के और वैज्ञानिक लोगों के ऊपर मैं छोड़ता हूँ, लेकिन ये जो मानव का व्यवहार है उसके हिसाब से हमने आपको बताने की कोशिश किया है। तो दस राज्य युद्ध आपको समझ में आ गया होगा, और इस कहानी से तो दस राज्य युद्ध और भी अच्छे समझ में आ गया होगा। राजा सुदास जीते थे, एक तरफ़ राजा सुदास थे और एक तरफ़ दस राजा थे, और अकेले जो है ना ये जीत लिए। ठीक है, चलिए नौवा मंडल सोमरस, सोमरस को देवता सोम को समर्पित है, और यहीं पे सोमरस जैसे शब्द भी प्रयोग में आता है, सोमरस। अब सोमरस को कुछ लोग जो है ना, अब चूँकि क्या बोलते हैं उसको, बदनाम ही तो करना है आपको, आपके आ, क्या बोलते हैं जो पीढ़ियाँ हैं या फिर जो हमारा कल्चर है या जो हमारा परंपरा है, अगर उसको बदनाम करने की बात है तो शायद उसी तरीके से, उसी मेंटालिटी से सोमरस को आज के डेट में मदिरा का रूप दे दिया गया है, यानी कि इसे शराब या कुछ इस तरीके से जाहिर किया जाता है। लेकिन इसका कोई प्रमाण नहीं है कि सोमरस मदिरा ही था। दरअसल सोमरस, ये सोम और देवताओं को चढ़ाने वाला सोमरस, ये हो सकता है कि बहुत पवित्र चीज हो, और इसके बनने का क्या प्रक्रिया था ये भी पता नहीं है, लेकिन हो सकता है ये बहुत पवित्र चीज हो, देवताओं को चढ़ाया जाता था, और उस पवित्रता में हम कोई अपने तरफ से ना कहें। अब लोगों ने, फिल्मों ने खास करके और हमारे टेलीविजनों ने सोमरस को मदिरा का एक पूरा का पूरा रूप दे दिया है। अब वो कितना स्टडी करते हैं नहीं करते हैं हमको नहीं मालूम, लेकिन हाँ हो सकता है कुछ मेंटालिटी रॉन्ग हो तो चीजों को अलग तरीके से एक्सप्रेस कर सकते हैं। टेंथ मंडल पुरुष सूक्त में वर्ण व्यवस्था का वर्णन है, जिसमें चार वर्ण की बात की गई है। तो ये बात भी हम लोगों ने आपको पहले बताया है। और ऋग्वेद को पढ़ने वालों को होत्री कहा जाता था, ये बहुत एग्जाम्पल के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए, ये इंग्लिश में है, और मैं बता दूं कि ये सारी बातें मैं पहले कर चुका हूं, टेंथ मंडल को लेकर के या थर्ड मंडल को लेकर के, नाइन्थ मंडल को लेकर के, सेवेंथ मंडल के बारे में नहीं बताया था, दसरा युद्ध के बारे में, तो उसके बारे में बहुत चर्चा कर लिए, तो उसके रेफरेंस से आपको चीजें याद हो जाएंगी। ऋग्वेद के बाद अब हम लोग बात करते हैं यजुर्वेद के बारे में, यानी कि जो दूसरा वेद है यजुर्वेद। ये किसके ऊपर में है यजुर्वेद? तो ये यज्ञ के विधियों के ऊपर में है, और ये वीवीआई एग्जाम का क्वेश्चन बना है कितने बार, यज्ञ के विधियों के रूप में है। ये गद और पद दोनों में है, यानी कि ये बोथ गद और पद, जिसको गद पद बोलते हैं, उसमें दोनों में है। दो भागों में विभाजित है, कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद। कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद दो भागों में विभाजित है। इसके पढ़ने वाले ऋषि को अधर्व्यू कहा जाता था, अधर्व्यू। ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट यजुर्वेद है, ये सेकेंड वेद है, पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है।
सेकंड वेद है, ये पहला इंपॉर्टेंट है। और दूसरा इंपॉर्टेंट है कि यज्ञ के विधियों के बारे में है, मेथड ऑफ यज्ञ, ये दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है यजुर्वेद के बारे में। सामवेद के बारे में नाम से ही साम संगीत, तो ये संगीत के बारे में है, जैसा कि आप लिखा हुआ भी देख रहे हैं, तो ये संगीत के बारे में है, यही इसका इंपॉर्टेंट है। ये तीसरा वेद है, थर्ड है, ठीक है, थर्ड है। भारतीय संगीत का सबसे प्रथम ग्रंथ है और ये एग्जाम का क्वेश्चन है। भारतीय संगीत का सबसे प्रथम और सबसे इंपॉर्टेंट ग्रंथ है सामवेद। दरअसल क्या है सामवेद, वो मैं आपको अगर बता दूं अच्छे तरीके से तो समझिएगा कि ऋग्वेद के ऊपर ही लिखा गया, यानी कि ऋग्वेद के ऊपर ही संगीत प्रस्तुति है ऋग्वेद का। जैसे मान के चलो ऐसे समझते हैं कि कोई, जैसे एग्जाम्पल हो तो गुलजार है, उन्होंने एक गजल लिख दिया, ठीक है, या कोई गीत लिख दिया, तो उन्होंने कविता के फॉर्म में उसको लिखा, लेकिन उसको संगीत दे दिया ए आर रहमान, तो वो गाना हो गया, समझ गए ना। तो गजल और संगीत दोनों मिल गया तो क्या हो गया, गाना हो गया, और गाने वाला पीछे से गा देगा। पॉइंट समझ में आ रहा है। तो उस तरीके से जो ऋग्वेद है वो गीत है और सामवेद है उसका संगीत है, और जो ऋषि है, महात्मा है, मुनि है, वो उसके गाने वाले हैं। तो जब ऋग्वेद को संगीत के माध्यम से लय के साथ गाया जाता है तो वहां पे ऋग्वेद और सामवेद एक साथ हो जाते हैं और वही उच्चारण हमें मंत्रोच्चारण के रूप में सुनाई देता है, जिसका कुछ अपना एक कहानी है जिसको अपने तरीके से किया जाता है। वो मुझे नहीं मालूम है, वो उनको पता होगा जो इनको सीखे हैं, ठीक है। ये भी एक सीखने का पॉइंट है, ये भी एक सीखने की बातें हैं। चलिए, तो सामवेद क्या है, संगीत को लेकर के है और भारतीय संगीत का सबसे पुराना, सबसे ओल्डेस्ट वेद है और भारतीय संगीत और सामवेद पे डिपेंड है, सामवेद से ही है। चलिए, चौथा वेद है हमारा अथर्ववेद, फोर्थ नंबर का वेद है और सबसे बाद का वेद है, यानी कि लेटेस्ट वन है। यहाँ पे लिखा ना लेटर vedas, तो सबसे बाद का वेद है, सबसे ये क्वेश्चन एग्जाम का बना है, ये बात ध्यान रखिएगा। चौथा है, इसमें है क्या, ये भी क्वेश्चन एग्जाम का बना है। इसमें है जादू टोना, वशीकरण, अंधविश्वास, आयुर्वेद, ये आयुर्वेद से क्वेश्चन पूछा है, संबंधित वेद है, ठीक है। आ, मतलब ये है कि जो अथर्ववेद है वो जादू टोना, आयुर्वेद, विवाह, अंधविश्वास, वशीकरण, इनसे जुड़े हुए ये वेद है अथर्ववेद। बहुत दिनों तक अथर्ववेद को वेद का दर्जा नहीं दिया गया था, लेकिन आगे चल करके फिर से वेद मान लिया गया। ये भी बात आप अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। इसी अथर्ववेद में सभा और समिति को बेटियां कहा गई है, दो पुत्रियां कहा गई है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार पूछा है, खास करके हायर एग्जामिनेशन में, कि सभा और समिति को किस वेद में बेटियां कही गई है, तो अथर्ववेद में सभा और समिति को प्रजापति की बेटियां कही गई। प्रजापति की, मैं पूरा बात लिख दूं, प्रजापति की बेटियां, प्रजापति की बेटियां, बेटियां कही गई है, ठीक है। प्रजापति की दो बेटियां कही गई है, सभा और समिति को। चलिए ठीक है, हो गया ये। तो हम लोगों ने चार वेद के बारे में बात कर लिया, ऋग्वेद के बारे में बात कर लिया, यजुर्वेद के बारे में बात कर लिया। ऋग्वेद हम प्रार्थनाओं का संकलन है और उसमें बहुत सारी बातें हमने की। यजुर्वेद क्या है, आ, क्या बोलते हैं, यज्ञों को लेकर के है, तो उसमें हमने बात कर लिया, गद और पद दोनों में है। उसका सामवेद संगीत को लेकर के उसकी बात कर लिए, और अथर्ववेद जादू टोना, क्या बोलते हैं, वशीकरण या आयुर्वेद से रिलेटेड है अथर्ववेद, तो हम उसके बारे में बात कर लिए, सबसे बाद का वेद है। चलिए अब उसके बाद हम कुछ अलग दूसरे ग्रंथों के बारे में बात करते हैं, जिसमें हम क्या देखते हैं, ब्राह्मण टेक्स्ट, जो किस वेद से कौन सा ब्राह्मण टेक्स्ट जुड़ा हुआ है, ये बात एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है। तो देखिएगा ऐतरेय और कौशितकी, ये जो ब्राह्मण ग्रंथ है ये ऋग्वेद से जुड़ा हुआ है। यह क्वेश्चन आप ध्यान से देखिएगा, मैं फिर से बता दूं, ये ब्राह्मण कोई जाति व्यवस्था नहीं है, ब्राह्मण ग्रंथ है, समझ गए ना, इसका टेक्स्ट का नाम है। तो ये ऐतरेय और कौशितकी किससे जुड़ा हुआ है, ऋग्वेद से। अगला है शतपथ, शतपथ ब्राह्मण यजुर्वेद से, पंचवीस सामवेद से, गोपथ ब्राह्मण अथर्ववेद से। और क्वेश्चन यहाँ से आए हैं, क्या क्वेश्चन आए हैं कि शतपथ ब्राह्मण किस वेद से जुड़ा हुआ है, तो शतपथ यजुर्वेद से जुड़ा हुआ है। या ऐतरेय ब्राह्मण किस वेद से जुड़ा हुआ है, तो ऋग्वेद से जुड़ा हुआ है। कौशितकी किस वेद से जुड़ा हुआ है, तो ऋग्वेद से जुड़ा हुआ है। तो ये पॉइंट आप अच्छे तरीके से ध्यान में रखिएगा कि ये सारे जो है ना ब्राह्मण ग्रंथ किसी न किसी वेद से जुड़ा हुआ है, और ये एग्जाम का क्वेश्चन अपने आप में बन जाता है, एग्जाम का क्वेश्चन बनता है, इसको आप अच्छे तरीके से ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और दर्शन के ऊपर थोड़ा सा बात कर लेते हैं इसी में कि किस दर्शन के प्रतिपादक कौन थे, ठीक है, किस दर्शन के प्रतिपादक कौन थे, तो इसको आप अच्छे तरीके से देखिए। यहाँ पे हमने लिखा है सांख्य दर्शन के प्रतिपादक कौन है, सांख्य दर्शन के प्रतिपादक है कपिल, सॉरी सांख्य दर्शन के प्रतिपादक है कपिल, ठीक है। योग दर्शन के पतंजलि, न्याय का गौतम, वैशेषिक के कनाद, अर्ली मीमांसा जैमिनी और लेटर मीमांसा बादरायण। यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा, सांख्य दर्शन जो है ना वो सबसे ओल्डेस्ट फिलोसफी है अपने देश का, ठीक है, ओल्डेस्ट दर्शन है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, और ये क्वेश्चन एग्जाम का आया है। ओल्डेस्ट दर्शन है सांख्य दर्शन, कपिल मुनि इसके प्रवर्तक है, बात आप ध्यान में अब रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछे, ओल्डेस्ट फिलोसफी है। उसका बाद पतंजलि योग दर्शन के संस्थापक है योग दर्शन से। और पतंजलि के बारे में बता दूं कि इस इन्हीं के नाम पे बाबा रामदेव जो है ना अपने संस्था का नाम पतंजलि रखा है और योग कराते हैं। तो योग मुख्य रूप से पतंजलि का देन है। न्याय गौतम का है, कनाद वैशेषिक है, जैमिनी पूर्व मीमांसा और बादरायण उत्तर मीमांसा, ठीक है। इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा, ये दर्शन है। दरअसल दर्शन जो है ना वो क्या करता है, परलौकिक बातें करता है, यानी कि लौकिक बातें नहीं करता है, यानी कि इस इस लौकिक की बात नहीं करता है, ये बात करता है मतलब ये अलग तरीके की बात करेगा। आपको समझ में आ जाएगा, कोई अगर दार्शनिक तरीके से बात करना शुरू करेगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि वो क्या कहना चाहता है, ठीक है। और उपनिषद जो कि दर्शन ही है, उपनिषद, वो उपनिषद वेदों का, उसको वेदांत भी कहा जाता है, उपनिषद को वेदांत भी, ठीक है, उपनिषद को कहा जाता है। और आ, क्या बोलते हैं कि जो वेदों के बाद उसकी जो व्याख्याएँ हैं अलग अलग जगह तरीके से, वो उपनिषद में है। और किस तरीके से वो आ, लोग परलौकिक चीजों पे विश्वास करते हैं और किस तरीके से आत्मा, परमात्मा और, और मानव जीवन को का जो पूरा का पूरा आ, क्या ऑब्जेक्टिव है, ये सारी बातें आपको दर्शन में समझ में आएगा। और बहुत सारी बातें हैं दर्शन को लेकर के, हम क्या बताएं आपको, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग इसी में पुराण, पुराणों की संख्या कितने हैं? अट्ठारह। सबसे पुराना पुराण कौन है? मत्स्य पुराण सबसे पुराना पुराण है। उपनिषद की संख्या कितना है? एक सौ आठ। दार्शनिक ग्रंथ है, जो कि बात हम लोगों ने किया। अब उपनिषद से जो क्वेश्चन एग्जाम में आया है कि उपनिषदों की संख्या कितनी है, एक सौ आठ। नचिकेता संवाद, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, नचिकेता एवं संवाद एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आया है, ध्यान रखिएगा। ये कठो उपनिषद में है, कंठो नहीं। देखो कंठो उपनिषद अलग है और कठो उपनिषद अलग है, ये बात को ध्यान में रखिएगा, तो पर, मतलब गलती करके नहीं आइएगा। ऑप्शन में आपको कंठो और कठो दोनों दे सकता है। उसके बाद सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? तो मुंडको, मुंडको उपनिषद से लिया गया है, मुंडको उपनिषद से नहीं, मुंडको उपनिषद से सत्यमेव जयते। और ये भी क्वेश्चन आप जानते हैं कितने बार एग्जाम में पूछा हुआ है। वेदांग की संख्या कितनी है? छह। शिक्षा, कल्प, निरुक्त, व्याकरण, ज्योतिष, छंद। शिक्षा, कल्प, निरुक्त, व्याकरण, ज्योतिष, छंद। शिक्षा, कल्प, निरुक्त, व्याकरण, ज्योतिष, छंद। यही बात हमने यहाँ पे इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, शिक्षा, कल्प, निरुक्त, व्याकरण, ज्योतिष, छंद। तो कितने आ, आ, क्या बोलते हैं वेदांग है? तो वेदांग छह है, मतलब वेदों का अंग छह है, ठीक है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है, कितने बार आया है, तो इसको ध्यान रखिएगा। और वेदों को, चलिए ठीक है, ये बात थोड़ा सा समझ लीजिएगा, ये दो बातें, पहली दूसरी बात तो मैंने आपको पहले बताया था, लेकिन पहली बात समझ लीजिएगा। पहली बात ये कहता है कि वेद एक श्रुति ग्रंथ है। श्रुति ग्रंथ का मतलब क्या होता है, ये बात हम आपको बताते हैं। दरअसल जो शिष्य और गुरु का एक पूरा का पूरा परंपरा है और जो परंपरा चल रही थी, उसमें क्या होता था कि गुरु शिष्य को जो सिखाते थे सुबह सुबह उच्चारण करके और प्रार्थनाओं के जरिए, वो शिष्य फिर बड़ा होकर के जब गुरु बनता है तो फिर अपने शिष्य को सिखाते हैं। तो ये जो सुन सुन के सीखने का जो पूरा प्रक्रिया है, इसी को श्रुति बोला जाता है, सुन सुन के सीखने का पूरा प्रक्रिया। और जो ऋग्वेद है वो इसी प्रक्रिया के तहत हम तक पहुंची है, यानी कि सुन सुन कर एक दूसरे से। और आगे चल करके जब कागज का आविष्कार हो गया, आगे चल करके जो जब कलम का आविष्कार हो गया, यानी कि लेखनी का आविष्कार हो गया, तो फिर यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, तो फिर उसका संकलन होना शुरू हुआ ऋग्वेद का या यजुर्वेद का, सामवेद का। लेकिन बिल्कुल प्रारंभिक एज में, बिल्कुल प्रारंभिक में, शुरुआत में ये सुन सुन करके, जिसको बोलते हैं मेढक की तरह टर्राने वाली बात, सुन सुन करके सुबह सुबह जो है ना प्रार्थनाओं के जरिए इसे याद रखा गया, इन इन मंत्रों को, इन मंत्रों को उसी के जरिए याद रखा गया। इस बात को अच्छे तरीके से आप समझिएगा। और फिर आगे चल करके इसका संकलन हुआ, तो इसलिए इसे श्रुति ग्रंथ भी कहते हैं, श्रुति ग्रंथ, ठीक है। और शुरू के यानी प्रथम के जो तीन वेद है, यानी कि ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, इसको त्रयी कहा जाता है, वेद त्रयी कहा जाता है। अथर्ववेद वेद त्रयी में नहीं आते हैं, ये सबसे लेटर वेद है, इसको बाद में वेद का दर्जा दिया गया है, ये बात हमने आपको बताया। तो पुराणों की संख्या अठारह, सबसे पुराना पुराण कौन है? मत्स्य पुराण है। चलिए, तो ये हमने पूर्व vedic age के बारे में थोड़ा सा बात कर लिया। अब थोड़ा हम लेटर vedic age के बारे में बात कर लेते हैं और फिर हम कुछ और भी बात करते हुए चलेंगे। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ओह सॉरी, पूर्व vedic age में ही हम लोग आ, क्या करेंगे, जीवन के बारे में बात करेंगे, यानी 1500 बीसी से 1000 बीसी तक के जीवन की बात करेंगे। जो वैदिक, पूर्व vedic age और लेटर vedic age में हम लोग बांटे थे, 1500 से 1000 पूर्व vedic age और 1000 से 600 लेटर vedic age. ये बात आप अच्छे तरीके से समझिएगा। चलिए हम लोग आगे बात करते हैं। राजनीतिक जीवन कैसा था? कबीलाई था। हमने आपको बताया कि राजनीतिक जीवन कबीलाई था और बड़े कबीले को जन कहा जाता है। और जानते हैं कि जन शब्द का प्रयोग कितने बार किया गया है? 275 बार किया गया है आपके ऋग्वेद में। तो कितना इंपॉर्टेंट है जन। ठीक है, चलिए, जन के प्रधान को राजन कहा जाता था और वो प्रशासनिक इकाई हुआ करता था जन, और राजन पूरे जन का प्रधान होता था और इनका चयन होता था, यानी कि इनका चुनाव होता था कबीले के लोगों के द्वारा, सभा और समिति के द्वारा। हालांकि चार तरीके की पॉइंट था, सभा, समिति, गण और विदथ। यह भी बात हम आगे बताएंगे। और इनके द्वारा राजाओं का चुनाव करना, क्या बोलते हैं, कबीलों पे के नियम अनुसार से चलाना, ये सारी कामें इन समितियों का था। और समिति में महिला और पुरुष सब शामिल होते थे, सब योगदान देते थे। चलिए, जन के बाद था विष। विष के प्रधान को विषयपति कहा जाता था। विषयपति गांव का समूह होता था। ग्राम जो होता था लड़ाकू टोली होती थी, इसके प्रधान को ग्रामीण कहा जाता था। और जो कुल होता था ये परिवार होता था, इसके प्रधान को कुलप कहा जाता था। तो कुल के पर, कुल क्या होता था? कुल परिवार को कहा जाता था, एक इकाई था और इसे कुलप कहा जाता था। उसके बाद ग्राम, गांव बनता था। गांव को क्या कहा जाता था? ग्रामीण, यानी कि एक लड़ाकू टोली थी। उसके बाद विष होता था, कई गांवों को मिला करके इसको विषयपति कहा जाता था। और जन राजन होता था, इसका सबसे बड़ा राजा राजन होता था। ये प्रशासनिक इकाई था। यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन बने, इसको अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा कि जन को राजन कहा जाता था, विष को विषयपति और ग्रामीण को ग्रामीणी और कुल को कुलप, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं संस्था। संस्था कौन कौन सी थी, जैसा कि हमने बताया कि सभा, समिति, विदथ, और यहाँ पे एक और संस्था है जो मैंने नहीं लिखा है, मैं लिख देता हूँ गण। सभा, समिति, विदथ और गण, ये चार संस्थाएं थी। और सभा कुलीन वर्ग की संस्था थी, समिति सामान्य वर्ग की संस्था थी और ये राजा का चुनाव करती थी, पुरुष और स्त्रियां सब भाग लेते थे। और विदथ सबसे पुरानी संस्था है, यहाँ पे उपज और लूट का बंटवारा करती थी, स्त्री और पुरुष भाग, स्त्री और पुरुष भाग लेंगे, इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा कि जो इंस्टीट्यूशन है उसमें स्त्री और पुरुष सब भाग लेंगे। बस ये देख लीजिएगा कि सभा को अगर पूछ ले तो ये कुलीन वर्गों का था। कुलीन का मतलब अभिजात्य वर्ग जिसको बोलते हैं, जिसको बोलते हैं उच्च वर्ग आप जिसको बोल सकते हैं। हालांकि समाज में भेदभाव नहीं है, यानी कि जाति प्रथा नहीं है, इस बात को समझिएगा। और जो जाति है वो काम के आधार पे है, वर्ण के आधार पे नहीं है, इस बात को भी अच्छे तरीके से समझिएगा। और ये एग्जाम का क्वेश्चन भी बना है कि ऋग्वेद में जाति कैसा है, तो काम के आधार पे है, वर्ण के आधार पे जाति नहीं है। आप एकदम बिल्कुल अपने मन में बैठा लीजिए। लेकिन यहाँ पे जब बात करते हैं सभा का, तो जो कुलीन वर्ग है उसमें भी जो उच्च वर्ग है, यानी कि जो शासक हो या फिर जो मैनेज करने वाले हो, जो चीजों का लीडर जैसे टाइप का लोग हो और पुरोहित जैसे लोग हो, तो वो कुलीन वर्ग में आते थे। समिति में सामान्य सारे जनताएं आ जाती थी, वो था। और विदथ ये भी एक तरीके का सामान्य जनताओं का पूरा का पूरा इंस्टीट्यूशन था, जो बंटवारे के ऊपर ध्यान देता था कि किस तरीके से राजस्व का बंटवारा हो। और ये राजस्व क्या था, तो ये राजस्व था लूट का माल और उपज, ये राजस्व था, ठीक है, उपज और लूट का माल राजस्व था, इसका कैसे बंटवारा हो। और इसको बलि कहा जाता था, आगे चल करके वॉलेंट्री जो ग्रांट दिया जाता था उसके बारे में बात अभी हम कर लेंगे, ठीक है। चलिए एक बात ध्यान रखिएगा, पुरुष और महिला दोनों जो है ना भाग लेते थे, इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा। चलिए, राजा के सहायता के लिए पूरा का पूरा अधिकारी होता था, जिसे क्या कहा जाता था, रत्निन, रत्निन कहा जाता था। और उसमें कुछ अधिकारियों का नाम यहाँ पे मैंने लिखा है। पुरोहित बहुत प्रमुख अधिकारी है, सलाहकार बहुत प्रमुख होते थे सलाहकार। उसके बाद सेनानी जो सेना का प्रमुख होता था, पूरब जो दुर्गपति होता था, अस्पष्ट गुप्तचर, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है कई बारी, अस्पष्ट से गुप्तचर। तो ये कुछ अधिकारी होते थे, पुरोहित से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है। तो पॉइंट यह ध्यान में रखिएगा कि राजा को सहायता करने के लिए अधिकारी गण होते थे, जिसको हम लोगों ने कुलीन कहा, यानी कि पुरोहित और आ, क्या बोलते हैं रत्नीन, जिसको अधिकारियों को रत्नीन कहा जाता था, पुरोहित, सेनानी, सेना के जो प्रधान थे, स्पष्ट जो गुप्तचर थे, या दुर्गपति जो पूरब कहलाते थे वो दुर्गपति कहलाते थे। तो ये लोग राजा के अधिकारी थे।
कर अस्थाई नहीं था, टैक्स जो है ना व्यवस्था नहीं था, लेकिन अनुदान के रूप में कुछ दिया जाता था और उसे वली कहा जाता था। और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा हुआ है कितने बार कि वली क्या था, तो वली स्वेच्छा से दी जाने वाली एक तरीके का टैक्स था, स्वेच्छा से दी जाने वाली एक तरीके का पूरा का पूरा पैटर्न था। तो इसको आप समझिएगा, वली, वली बड़ा इंपॉर्टेंट है। और यही वली जब लेटर vedic age की बात करते हैं तो वो अस्थायी कर बन जाता है। जैसे आज क्या है, आज हमें अगर कोई सामान खरीदते हैं तो इनडायरेक्ट टैक्स देना ही देना पड़ता है, इसमें कहीं कोई बात नहीं है। तो आज आपको देना ही पड़ता है इनडायरेक्ट टैक्स। उस समय क्या था कि ये स्वेच्छा से था कि आप दीजिए या आप नहीं भी दे सकते हैं, ये बिल्कुल वॉलेंटियरी था वली, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिएगा, लड़ाइयां गायों के लिए होती थी, पशुओं के लिए होती थी, खास करके गायों को लेकर के, इसलिए लड़ाइयों को गविष्टि शब्द का प्रयोग किया गया है, ठीक है। चलिए ध्यान रखिएगा, जो प्रतियोगित लड़ाइयां होती थी वो या तो आर्य समूहों के बीच, मतलब एक आर्य समूह है दूसरा आर्य समूह के बीच, या फिर आर्य और अनार्य यानी कि यहाँ के जो स्थानीय निवासी थे और आर्य, उनके बीच में लड़ाइयां होती थी। ये भी बात आप समझ लीजिएगा, आर्य और अनार्य, दस राजा का युद्ध यही हुआ था आर्य और अनार्यों के बीच, और आर्य कबीलों के बीच में भी लड़ाइयां होती थी, आपस में भी ये लोग लड़ते थे। तो ये समझ में आ गया ना, ध्यान में रत्निन वगैरह का आपको दिखाई दे रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। और सोशल लाइफ कैसा था, समाज बिल्कुल समतामूलक था, समाज बिल्कुल समतामूलक था। और जो फैमिली था, जो कुल था, वो स्मॉलेस्ट यूनिट था। और आप जानते हैं कि इसके प्रधान को कुलप कहा जाता था। हिंदी इंग्लिश में लिखा हुआ है, परेशान नहीं होंगे। इसके प्रधान को क्या कहा जाता था, कुलप कहा जाता था। और जो पेट्रियोकल सोसाइटी था, पेट्रियोकल का मतलब होता है जहां पिता प्रधान था, पितृसत्तात्मक समाज था जहां पिता प्रधान होता है, इस बात को भी आप समझ लीजिएगा। और जो समाज का ऑर्गेनाइजेशन था वो गोत्र के हिसाब से था। ये गोत्र का मतलब जानते हैं क्या होता है? शुरुआत में गोत्र का मतलब होता था एक ही जगह पे, एक ही जगह पे, एक ही जगह पर गाय को बांधने, ठीक है, बांधने का जगह का एक ही जगह पे जो सब, जिनका सबका गाय बांधा जाता था उसको गोत्र कह दिया जाता था, ठीक है। बाद में चल करके इसी गोत्र को बर्थ रिलेशन कह दिया गया, और आगे चल करके गोत्र जैसे शब्द आप जानते हैं कि किस तरीके से हमारे यहाँ डेवलप हुए हैं। हर किसी का कुछ ना कुछ गोत्र है, हर किसी का कुछ ना कुछ गोत्र है। चलिए आगे बात कर, बात करते हैं। नुप्त या नप्त, नप्त शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता था? तो नेफ्यू या जो भी कजिन वगैरह, इनके लिए नप्त शब्द का प्रयोग किया जाता था। परिवार संयुक्त था, यानी कि सब एक साथ रहते थे, ठीक है। न्यूक्लियर फैमिली के यहाँ पे उदाहरण नहीं मिला है। महिलाओं को पूरा अधिकार था उपनयन का, education का, सेक्रीफाइस का, ये सारी बातें आप देख रहे हैं कि महिलाओं को पूरा अधिकार था।
ये आ, समिति में भाग लेती थी, ठीक है। नियोग प्रथा था। नियोग सिस्टम क्या होता है वो जरा अगर एक बार अच्छे तरीके से समझे तो नियोग सिस्टम का मतलब होता है कि अगर महिला, यहाँ पे देखिए विधवा विवाह और नियोग एक दूसरे का पर्यायवाची है, पर्यायवाची है। कैसे पर्यायवाची है समझते हैं। विधवा का मतलब ये होता है कि हस्बैंड जिनकी डेथ हो गई है तो वो विधवा हो गई और उनका शादी करा देना। नियोग में क्या होता था कि हस्बैंड डेथ हो गया और उनकी शादी उसके भाई से करा देना, ये नियोग प्रथा है, खास करके छोटे भाई से, खास करके छोटे भाई से। जैसे भाभी की शादी छोटे भाई से करा देना, तो ये नियोग प्रथा है और ये vedic age में भी चलता था, ये vedic age में भी ये प्रधानता थी इसकी। तो कहीं ना कहीं नियोग प्रथा ही था, लेकिन विधवा विवाह को बढ़ावा देने वाली बात थी, है ना, कि हाँ फिर से शादी हो जाए। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट था जिसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा। वेद vedic age कितना समता मूलक एज था, आप देखिए महिलाओं को कितना अधिकार है, ये देखा। संयुक्त परिवार है, ये देखिए एक ही जगह पे गाय बांधा जा रहा है, उनको गोत्र कहा जा रहा है। ये सब चीजें आप समझने की कोशिश कीजिए। तो vedic age, vedic सोसाइटी बहुत हद तक एक तरीके का जो है ना, मैं पूरा पूरा नहीं कह रहा हूँ, लेकिन बहुत हद तक यूटोपियन जैसा था, यानी कि एक, एक राम राज की जो अवधारणा आपको समझ में आती है उस, उस टाइप का समाज था, जहाँ समाज में समानता बहुत ज्यादा था, बहुत ज्यादा समान था। आज समाज में विभेद बहुत है, ठीक है, लेकिन उस समय समाज में समानता ज्यादा था। तो अगर आ, क्या बोलते हैं, हमारे दयानंद सरस्वती ने वेदों की तरफ लौटो की बात किया था, तो उन्होंने लेटर vedic age की बात नहीं किया था, उन्होंने पूर्व vedic age की बात किया था, यानी कि ऋग vedic age की बात किया था, क्योंकि उनको ये समझ में था कि जो vedic काल थे या जो वेद का पूरा का पूरा परंपरा था वो बहुत ज्यादा समानता का बात था, जिसमें पाखंड नहीं था, जिसमें कहीं कोई आ, मतलब अंधविश्वास की जगह नहीं थी। ये बात आप समझिएगा। मैं ऋग्वेद की बात कर रहा हूं, जब हम अथर्ववेद तक आएंगे तब आप अंधविश्वास जादू टोना की बात करेंगे लेटर vedic age में। चलिए आगे बढ़ते हैं, और जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम क्या देखते हैं, अगला पॉइंट है कि बाल विवाह का प्रचलन नहीं था। देखिए कितना बढ़िया बात है, बाल विवाह नहीं था, पुरोहित प्रमुख थे क्योंकि ये दान ले सकते थे, वर्ण काम के आधार पे था, ये कितनी बड़ी बात है। आज जो है ना वर्ण जहां जन्म लियो उसके आधार पे है। नाइन्थ मंडल में ये कहा गया है कि मैं, देखो नाइन्थ मंडल में एक लड़का क्या कहता है, मैं कवि हूं, यानी कि एक तरीके का ये इसका प्रोफेशन है, इसके पिता वैद्य है, अब इसका प्रोफेशन वैद्य है, माँ चक्की चलाती है, वैश्य है। तो अगर पिता वैद्य है और मैं कवि हूं, तो कवि होने का मतलब कहीं ना कहीं ये टीचर या फिर अपर क्लास से है। पिता वैद्य है यानी कि ये एक चिकित्सक का काम करता है, माता चक्की चलाती है यानी कि एक तरीके का व्यापार जैसी चीज है, और सब एक ही साथ रहते हैं। तो ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है जिसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, चलिए टेंथ मंडल में वर्ण व्यवस्था की बात है, ये बात हमने पहले कर लिया। दास प्रथा का प्रचलन था, शाकाहार और मांसाहार दोनों तरह के भोजन थे, पासा मनोरंजन के लिए पासा, नृत्य, रस दौड़ वगैरह सब खेला जाता था। वस्त्र को वास, अधिवास, उसनीव और नीवी, कभी कभी वस्त्र से क्वेश्चन पूछ लेते हैं तो आप एक बार ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है।
वस्त्र क्या था? वास, अधिवास, उष्णीव और निबी। तो कभी कभी वस्त्रों से क्वेश्चन पूछ लिया जाता था, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा। चलिए, तो यहाँ पे हम लोगों ने बात क्या कर लिया, समाज के बारे में, सोसाइटी के बारे में बात कर लिया, सोसाइटी के आ, क्या बोलते हैं, समता मूलक समाज के बारे में बात कर लिया। अब देखते हैं कि धार्मिक जीवन कैसा था, यानी रिलीजियस लाइफ कैसा था। तो देखिए रिलीजियस लाइफ कैसा था कि प्रकृति के पूजक थे, यानी कि वो नेचर का पुजारी थे, तो नेचर की पूजा करते थे। बहुदेव पूजक थे, बहुत सारे देवों का पूजा करते थे। चलिए ठीक है, इंद्र सबसे प्रमुख देवता थे, वहां पे देखा हुआ इंद्र सबसे प्रमुख देवता, और इसके बारे में हमने पहले बात किया कि इसे पुरंदर भी कहते थे। वर्षा का भी देवता है इंद्र, वर्षा का भी देवता है। अग्नि मध्यस्थ देवता है और दूसरा सबसे प्रमुख है। मध्यस्थ कैसे, मैंने आपको पहले बताया कि इंसान और देवता के बीच में ये मध्यस्थ का काम करते हैं। अश्विन चिकित्सा का देवता है, वरुण जो है ना ऋतु का देवता है, सोम वनस्पति का देवता है, पूषण पशुओं का देवता है, मरुत आंधी तूफान का देवता है। ठीक है, तो ये सारी पॉइंट है, इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा कि आ, क्या बोलते हैं, प्रकृति के पूजक है मिला जुला करके, और उनमें कुछ देवताओं का नाम है और ये देवता किससे रिलेटेड है। इंद्र को वर्षा का देवता कहा गया, अग्नि को मध्यस्थ का या आ, का देवता कहा गया, मरुत को आंधी तूफान का देवता कहा गया, पूषण को पशुओं का देवता कहा गया, सोम को वनस्पति का देवता कहा गया, अश्विन को चिकित्सा। तो ये देवताओं का अलग अलग कैटेगरी है। तो कहीं ना कहीं ये बहुदेववाद पे भी बिलीव करते हैं, यानी कि बहुत सारे देवों के ऊपर में भी ये बिलीव करते हैं बहुदेववाद में। यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा कि जमीन कभी भी दान में नहीं दिया जाता था, बात याद रखिएगा। यहाँ पे अगर मैंने कहा है कि पुरोहितों को दान में गाय और दासी दिया जाता था, तो ये इसका मतलब ये है कि जमीन दान में नहीं दिया जाता था। और जमीन दान देने की प्रथा सबसे पहले सातवाहनों के समय में हुआ था, और ये सातवाहन बहुत बाद में आकर के है, डेढ़ हजार दो हजार साल बाद सातवाहन जैसे चीजें दिखाई पड़ती हैं vedic age से, तो एक अठारह सौ साल पहले, तो सॉरी बाद। तो कहने का मतलब यह है कि जमीन दान देने की प्रथा सातवाहनों के समय शुरू हुआ, यानी कि अठारह सौ साल बाद जमीन दान देने की प्रथा बहुत तेजी से शुरू हुआ। ऋग्वैदिक एज में दान के रूप में गाय दिया जाता था और दासियां दी जाती थी ऋग्वैदिक एज में। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे जब बढ़ते हैं तो इनका आर्थिक जीवन कैसा था, तो आर्थिक जीवन देखिए मुख्य रूप से पशुपालक थे। आप जानते हैं गाय इनका सबसे इंपॉर्टेंट क्या था, आ, आ, पशु था, और घोड़ा भी इनका सबसे इंपॉर्टेंट पशु था। आप जानते हैं अश्व के ऊपर में बहुत बार चर्चा है और गाय के ऊपर भी बहुत बार चर्चा है आपके ऋग्वेद में। चलिए गाय और घोड़ा को हमने लिख दिया है। गोधूली और गविष्टि के बारे में पहले हम लोगों ने चर्चा कर लिया है, ये बात बताते हैं। चलिए ठीक है, ये सारी बातें हमने बता दिया था कि गाय को अघन्या कहा जाता है, यानी कि न मारने योग्य, फिर घोड़ा तेजी के लिए था, ये सारी चर्चा हो चुकी है, तो इसके ऊपर हमको ज्यादा रुकना नहीं है, ये सिर्फ लिख करके आपको बताने के लिए था।
उद्योग में देखे हैं कि उद्योग किस तरीके से है तो वो देखिएगा हाँ, रथकार बड़ा इंपॉर्टेंट है। रथकार एक ऐसा वर्ग था जिसको उपनयन का अधिकार था, उपनयन का। आप समझ लीजिए कि ये कितना इंपॉर्टेंट था, क्योंकि ये लड़ाई के लिए रथ बनाते थे और कहीं ना कहीं लड़ने वालों के लिए सुरक्षा की बात होती थी, तो इसलिए इसका बहुत ज्यादा समाज में स्थान था, बहुत ऊंचा स्थान था समाज में। तांबे को लोहित अयस्क कहा जाता था, तांबे को लोहित अयस्क, और ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है, ध्यान रखिएगा। अभी तक लोहा जैसी चीजें बहुत ज्यादा प्रयोग में नहीं है। लेटर vedic age में हम लोहा या आयरन के बारे में बात करेंगे। तो तांबे को लोहित अयस्क कहा जाता था। कृषि द्वितीयक पेशा थी। अब यहाँ पे एक और पॉइंट जो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे लिख देता हूं मैं वीवीआई। यव, यव शब्द जौ के लिए प्रयोग किया गया, कहीं कहीं चावल जैसे चीज भी दिखाई पड़ता है यव के लिए। बस ये समझ लीजिए जौ या अनाज के लिए उपयोग होता था यव। सिक्कों का प्रमाण नहीं है तो बार्टर सिस्टम है, यानी कि वाटर सिस्टम का मतलब होता है कि वस्तु के आदान प्रदान की बात है, वस्तु का आदान प्रदान। हमने आपको पहले जब हड़प्पा सभ्यता पढ़ाया था उसमें हमने वस्तु के आदान प्रदान के बारे में बात किया था कि चावल लीजिए और गेहूं दीजिए या फिर आप मक्का दीजिए और उसके बदले में कुछ खाने का सामान लीजिए, तो ये चीजें चलती थी। बार्टर सिस्टम, सिक्कों का प्रयोग नहीं था। चलिए अब उत्तर वैदिक काल में देखते हैं। तो जो बात आपने लेटर वैदिक सॉरी पूर्व vedic age में देखा है ना, यानी कि अर्ली vedic age में या प्री vedic age में, उससे ठीक उलट आप लेटर vedic age में देखेंगे। वहां पे क्या देखेंगे कि तांबे का प्रयोग था तो यहाँ पे लोहे का प्रयोग हो गया। वहां पे तांबे को लोहित अयस्क कहा जाता था तो यहाँ पे कृष्ण अयस्क कहा गया लोहे को। तो लोहे का आविष्कार क्रांतिकारी परिवर्तन आया। अब वहां पे आप देखिए कि जन सबसे बड़ा इकाई था और जन का जो राजा होता था जान राजन होता था। यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, जन से बड़ा जनपद हो गया, यानी कि जन से बड़ा हो गया एक और इकाई जनपद। बहुत सारे जन को मिलाकर क्या बन गया, जनपद हो गया। ठीक है, राजा जो है ना अब अनुवांशिक हो गया। यहाँ पर देखिए राजा अब क्या हो गया, वंशानुगत हो गया। राजा अब वंशानुगत हो गया। राजा की शक्तियों में वृद्धि हो गई। सभा और समिति कमजोर हो गया। अब ये सिंपल पॉइंट है, जब राजा मजबूत होगा तो राजा की शक्तियों पे अंकुश लगाने वाली जितने भी संस्थाएं होगी वो कमजोर हो जाएगा। ये एक बड़ा एक दूसरे के साथ चलता है, इनवर्स रिलेशन है ये। और ये इनवर्स रिलेशन जो है ना ऐसा है कि गड़बड़ाता नहीं है। कैसे? अगर राजा निरंकुश होगा तो हंड्रेड परसेंट संसद और संसदीय व्यवस्था को यानी सभा समिति को नहीं मानेगा। और अगर राजा अंकुश वाला होगा, यानी कि राजा अगर तरीके वाला होगा तो वो संसदीय व्यवस्था को फॉलो करेगा, यानी कि सभा और समिति को फॉलो करेगा। और ये बात हमेशा देखा गया कि जब भी राजा मजबूत हुआ है पूरे दुनिया में कभी भी, तो उसने अपने आ, आ, क्या बोलते हैं बनाए गए परंपरा को इग्नोर किया है। चाहे वो सिकंदर जैसा महान राजा हो, अशोक जैसा महान राजा हो, अकबर जैसा महान राजा हो, अकबर ने भी बनाए परंपरा का बहुत विरोध किया था। या फिर आप आगे चल करके या पीछे किसी को भी देखते हैं, जब जब तक परंपराओं के अगेंस्ट में आप नहीं जाते हैं तो आप बेहतर नहीं कर पाते हैं, ऐसा उदाहरण है। तो अब आप कहेंगे कि तो आप तो सर कह रहे हैं कि इसका मतलब परंपराओं तोड़ करके आगे बढ़ो। तो वैसे हर परंपरा, मैंने आपको पहले भी कहा और मैं आज भी कहता हूँ कि वैसा हर परंपरा जो आपको आगे बढ़ने से रोके वो सच नहीं हो सकता, वो सही नहीं हो सकता है। यानी कि अगर हम विवेकानंद जी को यहाँ पे कोट करें तो वैसा हर नशा, वैसा हर नशा जो आपको कमजोर करता हो, चाहे किसी भी तरीके का आदत हो, आदत, वैसा हर आदत जो आपको कमजोर करता हो वो आदत सही नहीं हो सकता, उसे आप तुरंत त्याग दीजिए, उसे आप हरगिज हर तरफ से त्याग दीजिए, ऐसा विवेकानंद जी ने कहा था। तो इस पॉइंट को आप समझिएगा। तो यहाँ पे ध्यान रखिए कि राजा वंशानुगत जब हो गया और राजा की शक्तियों में जब वृद्धि हुई तो जो इंस्टीट्यूशन है वो कमजोर होने लगे। बड़ा सिंपल पॉइंट है और वाइस एंड वर्षा है, यानी कि एक दूसरे से रिलेटेड है। चलिए ठीक है, यहाँ मैंने लिखा कि भरत और पुरु कनपद जो है ना कुरु हो गया, और यही कुरु आगे चल करके कौरव होता है, और यही कौरव में आप देखते हैं कि लड़ाई होती है क्या आ, क्या बोलते हैं, दशराज युद्ध, सॉरी कौरव होते हैं, और यही आप जानते हैं कि पांडव और कौरवों के बीच में लड़ाई होती है और महाभारत का युद्ध होता है। ये कुरु वंश के ही थे, आपको पता है, अगर आप अच्छे तरीके से देखेंगे तो ये कुरु वंश के ही थे, दोनों के दोनों भाई जो लड़े थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। विदथ समाप्त हो गया, ठीक है, सैनिक नियमित हो गए, यानी कि जो सैनिक नियमित नहीं थे वो नियमित हो गए, कर अस्थायी हो गया। मैंने क्या कहा था कि ऋग्वैदिक एज में, मैं थोड़ा सा आपको रिवीजन करते हुए चलता हूँ। ऋग्वैदिक में क्या था कि कर को वली कहा जाता था, वली, और वली क्या था, वॉलेंटियरी थी, यानी कि अस्थायी था। यहाँ पे क्या दिख रहा है, अस्थायी यानी परमानेंट था। जो टेम्पोररी नेचर का था वो क्या हो गया, परमानेंट हो गया। राजा जो है ना अब अनुवांशिक हो गया, और राजा की बनना एक दैवीय उत्पत्ति का सिद्धांत माना गया कि भैया राजा वही बन सकता है जिसे देवता ने स्पेशल किस्म से बनाया है। और ये बात ब्राह्मण और क्षत्रियों को लेकर के बहुत सबसे इंपॉर्टेंट है। अच्छा, इस दोनों के बीच में भी संघर्ष होता था और इसी संघर्ष का परिणाम है बौद्ध और जैन। ये बात भी हम आपको आगे करेंगे। रत्नी अधिकारियों की संख्या में बढ़ोतरी हुई और युद्धराज क्षेत्र। अब यहाँ पे पॉइंट देखिएगा, जो चेंजेज है वो कैसा है वो देखिए। मैं थोड़ा सा पीछे लेके चलता हूँ। राजा का चुनाव होता था, अब यहाँ राजा अनुवांशिक हो गया। राजा राजत्व के अधिकार से हो गया, वहां पे वहां राजत्व का अधिकार नहीं था। वहां सभा समिति इंपॉर्टेंट था, यहाँ सभा समिति बिल्कुल कमजोर हो गए। अधिकारी वहां भी थे, अधिकारी यहाँ भी है, लेकिन ऋग्वैदिक एज में अधिकारियों की संख्या सीमित थी, यहाँ पे अधिकारियों की संख्या बढ़ने लगी। उस समय लड़ाई गायों के लिए होती थी मुख्य रूप से, क्योंकि गाय आ, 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 क्या वो संपत्ति का, समृद्धि का एक सूचक था। लेकिन यहाँ पर देखिए लड़ाइयां क्षेत्रों के लिए होने लगी, जमीनों के लिए होने लगी, एक दूसरे कबीले को जीतने के लिए होने लगी। अब देखिए युद्ध राज्य क्षेत्र जीतने के लिए होने लगा, तो ये बात आप देखने लगे। तो पैटर्न चेंज हो, वहां पर तांबे यानी ऋग्वेद में तांबे का प्रयोग होता था, यहाँ पे लोहे का प्रयोग होने लगा, पैटर्न चेंज होने लगा। आप देखिएगा महिलाओं को लेकर के मैं आपको बता दूं कि उस समय महिलाओं को बहुत सारे अधिकार थे, यहाँ पे महिलाओं के अधिकार समाप्त हो जाते हैं। वहां महिलाएं उपनयन संस्कार कर सकती थी, सभा समिति में भाग ले सकती थी, उनके लिए education का व्यवस्था था, बहुत सारी बातें थी। यहाँ महिलाओं में पर्दा प्रथा शुरू होता है और महिलाओं को घर का एक और भोग की वस्तु और घर की वस्तु बना दिया गया महिलाओं को, जो काफी सालों तक बना रहा। अब आधुनिक काल में जाकर के कहीं ना कहीं महिलाएं आगे बढ़ी हैं और चीजों को तरीके से लेकर के चल रही हैं, लेकिन बहुत सालों तक, लगभग दो, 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 ढाई, तीन हजार सालों तक महिलाओं को घर की वस्तु और भोग की वस्तु ही समझा जाया गया। चलिए ठीक है, महिलाओं के बारे में भी देख लेंगे। धार्मिक जीवन में देखिए, धार्मिक जीवन में कट्टरता तेजी से आ गई, यानी कि जो एक लिबरल उदार समाज था ऋग्वेद का, वो कट्टरता में अंदर चला गया। जैसे यज्ञ, कर्मकांड, दान वगैरह बहुत ज्यादा बढ़ गए, ठीक है। जैसे राजसूय यज्ञ, यह किसके लिए होता था? प्रतिष्ठा के लिए राजसूय योग होने लगा। अश्वमेघ यज्ञ किसके लिए होता था? साम्राज्य विस्तार के लिए। वाजपेयी यज्ञ किसके लिए होता था? तो अपनी शक्ति के प्रदर्शन के लिए, यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ पावर है, ठीक है। तो ये सारी चीजें बहुत तेजी से बढ़ने लगा। अब देखिए एक और चीज, धर्म में परिवर्तन हुआ। वहां पे देवता के रूप में इंद्र प्रमुख देखते हैं, यहाँ पे देवता के रूप में प्रजापति प्रमुख देखते हैं। और प्रजापति की ही दो बेटियां थी, सभा और समिति, जो अथर्ववेद में कहा गया कि अथर्ववेद में प्रजापति की दो बेटियां सभा और समिति को कहा गया। तो प्रजापति प्रमुख देवता हो गए यहाँ पे, ठीक है। उपनिषद जैसे ग्रंथों का रचना होना शुरू हुआ इसी समय। और उपनिषद बड़ा इंपॉर्टेंट है हमारे देश के लिए। उपनिषद को वेदांत कहा जाता है और उपनिषद में यज्ञ को टूटा हुआ नौका बताया है जिसे भव सागर पार नहीं किया जा सकता। इसका क्या मतलब होता है, तो इसको अगर मैं दार्शनिक अंदाज में समझाऊं तो ये कुछ ऐसा होता है कि उपनिषद ये कहते हैं कि जो आप यज्ञ वगैरह करते हैं ना, इससे इसका कोई फायदा नहीं है। क्यों फायदा नहीं है? क्योंकि यज्ञ वगैरह कुछ वास्तविक जैसी चीजें नहीं होती कि यज्ञ में जो आहुति देंगे वो ईश्वर को मिलेगा। मतलब यज्ञ से आप अपना जो मोक्ष की प्राप्ति है वो नहीं कर सकते हैं। तो मोक्ष की प्राप्ति के लिए आपको जो अलग-अलग सुझाए गए हैं रास्ते, जैसे ज्ञान का रास्ता, योग का रास्ता, ये सारे मोक्ष प्राप्ति के लिए आप कर सकते हैं। जैसे विज्ञान का रास्ता, विज्ञान का रास्ता भी है। तो ये सारी चीजें आप कर सकते हो। उपनिषद ये बताते हैं, लेकिन उपनिषद कभी नहीं कहता है कि आप यज्ञ करें, आप, आप अंधविश्वासों में बढ़ रहे हैं, आप कर्मकांडी हो जाएं, आप ब्राह्मणवाद को बढ़ावा दें। ये उपनिषद इसके खिलाफ में है। यानी कि जो वेदांत या उपनिषद है ये इसके खिलाफ में है, ये अलग लेवल की बात करता है, है ना। ये समाज के प्रचलित मान्यताओं को बहुत हद तक नहीं मानता है, बहुत हद तक, मैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बिल्कुल तोड़ देता है, लेकिन बहुत हद तक नहीं मानता है। इसका मानना अलग है। इसका मानना है कि जैसे वेदांत की बात कर रहे हैं तो इस, इनका मानना है कि जो शादी होती है वो बस एक, एक आ, आ, आप क्या बोलते हैं, एक स्त्री और पुरुष के बीच का बंधन है, जिसे आ, मतलब जिसको आपने स्वीकार्यता दे दिया है और उससे आप आ, बच्चा को जन्म दे और आ, अपने आबादी को बढ़ाए, अपने मानव के व्यवहार को बढ़ाए, ठीक है, ये है। लेकिन अगर सही अर्थों में देखें तो जरूरी नहीं है कि बच्चा जन्म देने के लिए आप शादी ही करें, ऐसा आप मानते हैं? ऐसा जरूरी है क्या?
पॉइंट को आप समझने की कोशिश कीजिएगा, मैं जो कहना चाहता हूं, मैं कहना यह चाहता हूं कि इन्होंने शादी जैसे इंस्टीट्यूशन पे भी सवाल उठाया है, है ना, मैरिज इंस्टीट्यूशन पे भी इन्होंने सवाल उठाया है, इस बात को आप समझ लीजिए। तो ये भी बात आप इसको अच्छे तरीके से समझिएगा, कुछ बातों को ध्यान रख करके। चलिए आगे बढ़ते हैं। सामाजिक जीवन कैसा था लेटर vedic age में? तो लेटर vedic age में वर्ण व्यवस्था अब जन्म के आधार पे होने लगा। मैंने क्या कहा कि हर चीज चेंज होगा। वहां पे वर्ण व्यवस्था क्या था, काम के आधार पे, कहाँ पे, ऋग्वेद में। अब यहाँ पे कैसा हो गया, जन्म के आधार पे हो गया, ठीक है। नीचे के जो दो वर्ग है वो उत्पादक और कर देंगे, और ऊपर का जो दो वर्ग है वो भोग करेंगे, यानी कि क्षत्रिय और जो ब्राह्मण है वो क्या करेंगे, सिर्फ कर वसूल करेंगे और उसके ऊपर जिंदा रहेंगे। जो नीचे का दो वर्ग है वो क्या करेंगे, तो वो सिर्फ उत्पादक करेंगे और कर देंगे। स्त्रियों की स्थिति आप देखिए कितना गिरावट आई है, स्त्रियों की स्थिति में गिरावट आ गई, जैसे सभा और समिति में भाग नहीं ले सकते हैं, उपनयन संस्कार शिक्षा आदि में गिरावट गिरावट आती है। बाल विवाह अभी प्रचलन में नहीं है, लेकिन बहुत सारे जगहों पे गिरावट आती है। फिर भी यहाँ पे कुछ विद्वान महिलाओं का जिक्र मिलता है, जिसका नाम हमने यहाँ पे लिखा है। वहां पे अपाला घोषा जैसे विद्वान महिलाओं की नाम लिया था। यहाँ पे मैत्रेयी गार्गी जैसे विदेशी महिलाओं की बात करते हैं। याज्ञवल्क्य और गा, गार्गी संवाद बहुत फेमस है, जहाँ पे याज्ञवल्क्य अपने आप को बहुत ज्यादा होशियार समझता है और गार्गी उनको चुनौती देती है। तो ये भी पॉइंट आप अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। और यहाँ पे याज्ञवल्क्य अपने पुरुष होने का एक दम्भ भरते हैं, जिसमें उन्होंने लिखा है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि ऋग गार्गी को याज्ञवल्क्य बोलते हैं, तुम चुप रहो नहीं तो हम तुम्हारा सर तोड़ देंगे। तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं आप उसे डोमिनेंट करना चाहते हैं, आप उसे हिंसा के जरिए डोमिनेट करना चाहते हैं। तो ये ये पॉइंट भी आप समझिएगा। इस लाइन अगर एक एक लाइन अगर एनसीईआरटी में कहीं आपको दिखता है तो उसका कुछ मतलब निकलता है जो कि आप समझिए थोपने की बात यहाँ पे चलना शुरू हो गया है, यानी महिलाओं की स्थिति में गिरावट शुरू हो गई है। ठीक है, महिला विदुषी है, जैसे मैत्रेयी है, गार्गी है, ये विदुषी महिलाएं हैं, लेकिन यहाँ पे चीजें समझने की कोशिश आप करेंगे। चलिए ठीक है, महिलाओं की व्यवस्था आप देख रहे हैं गिर रहा है, और जो वर्ण व्यवस्था है अब जन्म के आधार पे हो गया। अब जिस घर में आप जन्म लोगे वैसा ही जाति का आप कहलाओगे, ये बात है। विधवा विवाह का प्रचलन था तो इसमें अभी कोई कोई दिक्कत नहीं होगी। पर्दा प्रथा शुरुआत होने लगी, यानी पर्दा प्रथा शुरू होने लगा। और ऐतरेय ब्राह्मण में, ऐतरेय ब्राह्मण यहाँ पे देखिएगा जो ब्राह्मण ग्रंथ जो बाद में लिखा गया, महिलाओं को यानी कि बेटियों को सभी दुखों का कारण माना गया। महिलाओं को खास करके यहाँ पे महिला लिख सकते हैं, महिला शब्द सभी दुखों का कारण माना गया, तो ये गलत है यहाँ पे जो पॉइंट। आप देखिए मतलब महिलाओं के प्रति जो सोच है वो किस तरीके से डेवलप होना शुरू हो गया है वो यहाँ पे दिखाई देता है। मैत्रेयी संहिता जो मैत्रेयी ने लिखा है, women was considered bad as sura and dice. अब देखिएगा महिलाओं को इतना गलत समझा गया, इतना खराब समझा गया कि जैसे शराब पीना या चौपड़ खेलना या पासा खेलना जैसा महिलाओं को समझा जाने लगा। चलिए ठीक है, विवाह के अलग अलग पद्धति डेवलप हो गए, अनुलोम और प्रतिलोम विवाह। जैसे कि अनुलोम और प्रतिलोम विवाह का मतलब क्या होता है, अनुलोम विवाह में क्या था, अनुलोम विवाह में क्या था कि पुरुष उच्च वर्ग का हो और महिला उन्हीं के वर्ग का हो या नीचे वर्ग का हो, तो वो अनुलोम विवाह हो गया। प्रतिलोम विवाह में क्या होता है कि पुरुष निम्न वर्ग का हो और महिला उच्च वर्ग का हो, तो वो प्रतिलोम विवाह हो गया। यानी कि अनुलोम विवाह में पुरुष उच्च वर्ग का और महिला निम्न वर्ग का, और प्रतिलोम विवाह में पुरुष निम्न वर्ग का और महिला उच्च वर्ग का। और अनुलोम विवाह को अच्छा माना गया, प्रतिलोम विवाह को अच्छा नहीं माना गया। ये भी बात आप समझ लीजिए अच्छे तरीके से, ठीक है। उसके बाद उसके बाद आश्रम व्यवस्था की भी शुरुआत यहाँ पे हो जाता है, जिसमें आप देखते हैं कि आश्रम व्यवस्था को चार आश्रम है यहाँ पे, ब्रह्मचर्य है, गृहस्थ है, वानप्रस्थ है और संन्यास है। देखिए ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। और ये आश्रम व्यवस्था एज के हिसाब से कहा गया, यानी कि मनुष्य के एज को सौ सालों में बांटा गया। पहला पच्चीस साल आप ब्रह्मचर्य हैं, यानी कि शिक्षा दीक्षा आप पाएँगे, आप गुरु के चरणों में रहेंगे, वहाँ से बहुत सारे education लेंगे। उसके बाद दूसरा है, दूसरा जो पच्चीसवां साल है, यानी कि पच्चीस से पचास, पच्चीस से पचास, ये आपका गृहस्थ जीवन है, जहाँ पे आप शादी विवाह करेंगे, अपना घर बसाएँगे, अपने माँ बाप के, अपने बंधु बांधव के साथ रहेंगे और अपने घर को चलाएँगे। जो ब्रह्मचर्य में आपने शिक्षा लिया, उस शिक्षा के हिसाब से अपने घर को आगे बढ़ाएँगे। उसके बाद वानप्रस्थ है, वानप्रस्थ यानी कि पचास से पचहत्तर का साल वानप्रस्थ का माना गया है, ठीक है। यानी कि आप यहाँ पे जंगल की तरफ जाएँगे और एक तरीके का आप, आप, आप समाज के उत्थान के लिए काम करना शुरू कर देंगे। लोग आपसे आएँगे, आप शिक्षा देंगे उनको, यानी कि जैसे देखो यहाँ पे आपने सीखा और यहाँ आपने गृहस्थ में आपने अनुभव हासिल किया, तो सीखना अनुभव दोनों आपको हो गया। अब आप उस दोनों को मिलाकर के लोगों को शिक्षा देना शुरू कीजिए और लोगों को शिक्षा देंगे, समाज के अपलिफ्ट के लिए काम करेंगे, जंगल में रहेंगे। और संन्यास का मतलब है आप संन्यास ले लेंगे, हर चीज से आप विरक्त हो जाएँगे, ना आपको घर से मतलब है, ना आपको किसी के शिक्षा देने से मतलब है, कहीं किसी से कोई मतलब नहीं है। तो ये लास्ट था जो पचहत्तर से सौ साल को लेकर के यहाँ पे आ, आ, कहा गया है। तो ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। गोत्र, यहाँ पे देखिए गोत्र सिस्टम के बारे में मैंने आपको पहले बताया था कि समूचे कुल का गोधन जो है ना बांधा जाता था, यानी कि गाय बांधा जाता था, उसको गोत्र कहा गया। और आगे चल करके इसे विवाह से जोड़ दिया गया और एक गोत्र में विवाह करना खराब माना गया। और इसको लेकर के फिर वैज्ञानिक कुछ आ, आ, क्या बोलते हैं प्रमाण दिए जाते हैं कि ये वैज्ञानिक प्रमाण है कि ऐसा होता है वैसा होता है। पता नहीं मैं कैसे खंडन करूं, लेकिन मैं ये कहता हूं कि मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ होता है। लेकिन फिर भी अगर वैज्ञानिक प्रमाण है और जिसका एविडेंस अगर आप लोगों के पास है तो मैं उसके साथ जा सकता हूं। लेकिन यहाँ पे इस बात को ध्यान में रखिएगा, गोत्र का मतलब होता है पहले कि एक जगह जब जिसको गाय बांधा जाता था जिनका वो गोत्र हो गए। और ये सिंपल पॉइंट है कि परिवार के लोग कहीं एक जगह बांधा जाता होगा, आगे चल करके गोत्र व्यवस्था जो है ना शादी विवाह तक आ गया। अब चूंकि आज पॉपुलेशन इतना ज्यादा हो गया है, इतना ज्यादा पॉपुलेशन हो गया है कि समझ में नहीं आता है, और गोत्र वोत्र तो पता नहीं क्या हो रहा है। चलिए आर्थिक जीवन यानी कि इकोनॉमिक लाइफ। अच्छा एक बात बताते हैं, अगर आप लोग वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग हमें कमेंट करके बताइए कि आप लोगों का गोत्र क्या है, बिना घर वालों से पूछे हुए। देखना चाहता हूं कि आप लोगों में से कितने लोगों को पता है अपना गोत्र, ठीक है। मेरा गोत्र सांडिल है, जो कि मैं जानता हूं, बचपन से जानता हूं ये बात। मैं जब चार पाँच साल का था तो सबसे पहले मम्मी और घर में दादी, खास करके मेरी मम्मी तो थोड़ी पढ़ी लिखी है, तो दादी इन चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान देती थी, वो बताती थी हमको, ठीक है, हर चीज़। और वो भी थोड़ी सी पढ़ी लिखी थी दादी, लेकिन बहुत नहीं, थोड़ी सी। चलिए आर्थिक जीवन के बारे में बात करते हैं, कैसा था आर्थिक जीवन। तो देखिए वहां के आर्थिक जीवन और यहाँ के आर्थिक जीवन में क्या परिवर्तन। यहाँ पे लोहा आ गया है, वहां पे तांबा था, तो लोहा के कारण आर्थिक जीवन में बहुत अमूलचूल परिवर्तन होता है। जंगल काटे जाते हैं, खेती का उत्पादन बढ़ जाता है, अधिशेष का उत्पादन बढ़ जाता है, और अधिशेष उत्पादन से व्यापार बढ़ जाता है। व्यापार बढ़ने से शहरों के निर्माण को लेकर के आ, क्या बोलते हैं, चीजें शुरू हो जाती है। सिक्कों का प्रचलन की बात होने लगता है, आहत सिक्के दिखाई देने लगते हैं। हालांकि बहुत ज्यादा प्रचलन नहीं है, हालांकि बहुत ज्यादा सिक्के दिखे दिखते नहीं है, लेकिन पंच मार्क कॉइन्स जो है ना वो थोड़ा थोड़ा आना शुरू हो जाते हैं। और बुद्ध काल तक, यानी कि इसके बाद इसके लेटर vedic age के समाप्त होते होते सिक्कों का प्रचलन होने लगता है महाजनपद काल में, ठीक है। ये बात आप अच्छे तरीके से समझिएगा। और ये क्यों हुआ? क्योंकि लोहे के प्रयोग से जंगल कटने लगे, खेती तेजी से होने लगा, अधिशेष उत्पादन होने, अधिशेष का मतलब होता है कि जितना हमें कंज्यूम करना है उससे बहुत ज्यादा उत्पादन होने लगा। और जब बहुत ज्यादा उत्पादन होगा तो व्यापार होगा, क्योंकि उसको बेचा जाएगा, उसके बदले कुछ लेके आया जाएगा। तो इस तरीके से व्यापार वाणिज्य की शुरुआत होती है। ये सारी चीजें शुरू होना शुरू हो गया। और कहीं ना कहीं व्यापार वाणिज्य जो है ना, एक जगह जब होगा तो दुकान उकान लगेंगी, व्यापार वाणिज्य होगा, आने जाने की पूरा का पूरा प्रक्रिया होगा, तो शहर का निर्माण को ये एक नींव देगा। और इसलिए देखते हैं कि महाजनपद का जो काल होता है वो द्वितीय शहरीकरण का काल होता है, जिसकी नींव लेटर vedic age भी डालते हैं। तो लेटर vedic age में अगर कुछ गड़बड़ी हुई तो कुछ अच्छी बातें हुई, जिसमें शहरों का निर्माण और सिक्कों का निर्माण, व्यापार वाणिज्य जैसी चीजें भी शुरू हुआ। चलिए, कृषि प्रमुख पेशा हो गया, पशुपालन दूसरा हो गया, अधिशेष उत्पादन होने से व्यापार का विकास हुआ, जो बात मैंने आपको बताया। सिक्कों का प्रचलन नहीं हुआ था, फिर भी निष्क शतमान मतलब कि जो पंचमार्ग आहत सिक्के थे थोड़ा बहुत हमें दिखना दिख जाता है। यही बात मैंने कहा कि सिक्के का प्रचलन नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत सिक्के दिख जाता है, उसका नाम निष्क और शतमान जैसे ये क्वेश्चन एग्जाम का बना है, कई बार बनेगा, ठीक है। शिल्पियों यानी शिल्पी देखने लगते हैं, यानी कि धातु वगैरह का शोधन के लिए बढ़ई, रथकार, बर्तन, तो ये सारे स्वर्णकार वगैरह जैसे शिल्पी भी दिखने लगता है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है अधिशेष उत्पादन और सिक्के हमें दिखाई देने लगते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद लोहे के अस्त्रों का प्रयोग होता है, ठीक है, ये उद्योगों का विकास देता है। दूसरे शहरीकरण की शुरुआत का आधार, जो मैंने कहा ना कि लेटर vedic age दूसरे शहरीकरण की शुरुआत का एक बेस बनाता है, तो वो आधार प्रदान किया। और इस इस समय जो बर्तनों का प्रयोग होता था, बर्तनों से भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछते हैं, इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा। बर्तनों से क्वेश्चन क्या पूछते हैं, इस समय किस किस तरह के बर्तन पूछ, आ, आ, का प्रयोग होता था, तो ब्लैक एंड रेड बेयर का यूज करते थे। फिर काली पॉलिशदार <clears throat> सॉरी ठीक है, काली काली पॉलिशदार मृदभांड इसका प्रयोग करते थे ये। उसके बाद चित्रित धूसर मृदभांड यानी पेंटेड ग्रे बेयर इसका प्रयोग करते थे। तो ये कुछ मृदभांड वगैरह का प्रयोग करते थे जो लेटर vedic age के थे। और यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम के कई बार बने हैं, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। तो इस तरीके से हमने vedic age और लेटर vedic age दोनों को बताया, यानी कि टोटल vedic age को बताया, जिसमें vedic age को हमने दो भागों में बांटा, पूर्व vedic age जिसमें ऋग्वेद का निर्माण हुआ था, लेटर vedic age जिसमें हम क्या देखते हैं कि तीन बाकी के तीन वेद का निर्माण हुआ था, yajur Veda, सामवेद और अथर्ववेद का। उसके बाद फिर vedic age में क्या क्या पॉइंट्स था, यानी कि ऋग vedic काल में क्या क्या पॉइंट था, हमने सब बात बताया वेदों को लेकर के और उसके राजनीतिक जीवन, सामाजिक जीवन, धार्मिक जीवन सब। और ठीक लेटर vedic age में वेदों को लेकर के क्या पॉइंट था और फिर उसके आर्थिक जीवन, सामाजिक जीवन और धार्मिक जीवन सबको बताया। इसको याद रखना बड़ा आसान है, सिर्फ आप vedic age अगर ध्यान में रख जाए तो लेटर vedic age बहुत आसान है, क्योंकि उससे ठीक उलट यहाँ काम करना होगा, यानी कि राजा वहाँ चुना जाएगा तो यहाँ वंशानुगत होगा, राजा वहाँ कमजोर है तो यहाँ पे राजा मजबूत हो जाएगा। यही सारी बातें, वहाँ सभा समिति मजबूत है तो यहाँ सभा समिति कमजोर होगा, वहाँ महिलाओं की स्थिति अच्छी है तो यहाँ महिलाओं की स्थिति खराब हो जाएगा, वहाँ जा, जा, काम के अनुसार जाति का वर्णन है तो यहाँ पे जन्म के अनुसार जाति का वर्णन। तो ये सारी चीजें बड़ा आसान है, इसको सिर्फ आप अरेंज कर लीजिए अपने मन में जो बात हमने आपको बताया है। तो vedic age को यहीं पे हम रोकते हैं। Thank you, thank you very much. अगली बार हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे दूसरे लेक्चर के साथ।